हेलो बच्चों, welcome to CLC परिवार बच्चों। तो हम HARYANA DTSE का Chemistry का पेपर डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। तो सबसे पहले क्वेश्चन आता है 51 का, which of the following species have P pi P pi as well as P pi D pi bond. तो देखो बच्चों, यहां पर जो सवाल है वो बच्चों पी पाई पी पाई और पी पाई डी पाई। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको इन स्पीसीज का, दिए गए स्पीसीज का आपको स्ट्रक्चर एक्सप्लेन करना है, मतलब स्ट्रक्चर बनाना है। तो स्ट्रक्चर बना लीजिए, एक एक करके देख लीजिएगा। जैसे क्लोरीन है बच्चों, तो ये देखिए, ये इनका हाइब्रिडाइजेशन आपको पता है, संकरण बहुत ही बेसिक लेवल की बात करते हैं। तो यहाँ कितने संकरण, ए, कितने सिग्मा बॉन्ड है बच्चों, चार। तो चार है, यानी चार सिग्मा का मतलब हो गया बच्चों sp3, और sp3 का मतलब होता है कि यहाँ पर तीनों पी ऑर्बिटल यूज हो चुके हैं। अब बचे दो, कितने पाई बॉन्ड बचे बच्चों, यहाँ पर देखिए तीन पाई दिख रहे हैं, क्लियर कट तीन पाई, और यहाँ पर तीन पाई जो बच्चे हैं, है ना, तो इसका मतलब ये तीनों पी पाई और डी पाई होंगे, केवल पी पाई डी पाई। क्यों? क्योंकि ये सारे पी ऑर्बिटल यहाँ पर हाइब्रिडाइजेशन में यूज हो चुका है, किसका, क्लोरीन का। तो अब केवल और केवल क्लोरीन के पास डी ऑर्बिटल और हर ऑक्सीजन का पी ऑर्बिटल, इसलिए यहां पर पी पाई पी पाई, तो ये आंसर नहीं होगा। सिमिलरली बच्चों यहां पर अपन चेक करते हैं इस क्लोरीन है ना ClO3 का, तो ClO3 का भी बिल्कुल वहीं पर है, एक लोन पेयर आ जाएगा क्लोरीन के ऊपर, और यहां पर एक माइनस चार्ज बच्चों ऑक्सीजन पर। अब आप ये देखेंगे, देखो लोन पेयर भी हाइब्रिडाइजेशन में हम लोग काउंट करते हैं, तो यहां पर तीन सिग्मा प्लस एक एलपी हो जाएगा बच्चों, तो एक्चुअली ये sp3 स्टीयरिक नंबर चार हो जाएगा। और पाई आप देख लो, तो यहां पर जो है तो बच्चों दो पाई है, तो यहां पर भी ये पी पाई डी पाई होगा। तो अपन इतना डिटेल में इसलिए बता रहे हैं, आप लोग एक बार थोड़ा सा समझ भी लीजिए कि यहाँ पर तीनों पी ऑर्बिटल अगर यूज हो गया तो केवल और केवल क्लोरीन के पास डी ऑर्बिटल बचता है, और इसलिए ये P pi D pi bond बनाएगा। अच्छा बच्चों, यहाँ पर अपन इसलिए आंसर ये भी नहीं होगा क्योंकि ये क्वेश्चन में लिखा है कि पी पाई पी पाई और पी पाई डी पाई दोनों एक साथ प्रेजेंट होना चाहिए। तो ठीक इसी प्रकार SiO2 का स्ट्रक्चर हम लोग देखते हैं बच्चों। तो SiO2 का स्ट्रक्चर है ना, बिल्कुल सिंपल सा स्ट्रक्चर है, इसको थ्री डी नेटवर्क है ना, सिलिकेट अपन बोलते हैं। तो अपन ये देखते हैं, ये जरूर ऐसा लिखा हुआ है SiO2, तो मन में ख्याल आता होगा कि भैया SiO2 है तो SiO2 का स्ट्रक्चर ऐसा भी हो सकता है क्या, ऐसा। तो ऐसा स्ट्रक्चर नहीं होता बच्चों, क्योंकि सिलिकॉन ऑक्सीजन के साथ कभी भी डबल बॉन्ड नहीं बनाता। तो ये एम्पेरिकल फार्मूला है, और एम्पेरिकल फार्मूला को लिखने का एक तरीका है, और इस तरह से इसमें हाइब्रिडाइजेशन देखो, हर ऑक्सीजन दो सिलिकॉन के बीच जो है तो सहभाजन करता है, शेयरिंग करता है, इसलिए आधा आधा इसको अपन लिखेंगे और ये आपका sp3 hybridisation यहां पर होगा बच्चों, और कोई p pi p pi bond, कोई p pi d pi bond नहीं होगा बच्चों। इस तरह से आंसर ये भी नहीं होगा। अब आता है बारी क्वेश्चन नंबर फोर। तो वैसे हम एलिमिनेशन मेथड भी देख सकते हैं, तीन नहीं है तो चौथा तो होगा, फिर भी हमने चूंकि स्ट्रक्चर बनाया है तो स्ट्रक्चर एक बार हम लोग डिस्कस कर लेते हैं बच्चों। तो यहां पर जब हम स्ट्रक्चर की बात करते हैं बच्चों, तो जैसे SiO2, तो ये देखो S O, sorry, SO2, तो SO2 में आप ये देखिएगा यहां पर दो सिग्मा एक लोन पेयर, तो इस तरह से sp2 होगा और एक यहां पर दो पाई है। तो देखो बच्चों यहां पर P दो ऑर्बिटल यानी सेंट्रल एटम, सेंट्रल एटम कौन है? सल्फर। सल्फर सेंट्रल एटम का दो पी ऑर्बिटल यूज हुआ है हाइब्रिडाइजेशन में, एक पी बचा हुआ है बच्चों। तो इस तरह से हम लोग यहां पर बोल सकते हैं एक होगा पी पाई डी पाई और एक होगा पी पाई जो है तो डी पाई, मतलब पहल एक होगा पी पाई पी पाई क्योंकि एक पी बचा हुआ है और एक जो है तो डी ऑर्बिटल सल्फर का, इसलिए पी पाई डी पाई। तो the best answer इसमें से चार होगा। इस तरह से हम लोग इसको डिस्कस करते हैं। तो इसको स्ट्रक्चर बना के आपको डिस्कस करना है, ठीक है बच्चों। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन हमारा है ना, ये आता है ट्वेल्व नंबर, ठीक बच्चों। तो ट्वेल्व नंबर की बात जब हम करते हैं बच्चों, सॉरी क्वेश्चन नंबर आपका आता है, ये क्वेश्चन नंबर आता है आपका बच्चों <clears throat> बावन। तो which of the following pair of species have same hybridization. तो जब समान हाइब्रिडाइजेशन हो, सेम हाइब्रिडाइजेशन हो, तो यहां पर भी बच्चों आपको स्ट्रक्चर बना के देखना होगा, क्योंकि बॉन्डिंग है, बॉन्डिंग में हम लोग स्ट्रक्चर ही देखते हैं बच्चों। तो यहां पर ग्रेफाइट है, तो ग्रेफाइट का स्ट्रक्चर आप देख लीजिए, ये हेक्सागोनल प्लेनर होता है बच्चों, बहुत ही कॉमन स्ट्रक्चर है। वैसे इसको हम लोग टेंथ लेवल पे भी आप लोग पढ़ते हैं, वैसे इलेवेंथ में भी दिया है, ऐसा नहीं कि टेंथ बस में ही दिया है। तो ये इस तरह से आप देखेंगे प्रत्येक कार्बन का sp2 होता है, ये हेक्सागोनल लेयर्ड स्ट्रक्चर होगा ग्रेफाइट का। अब अपन डायमंड की बात करते हैं बच्चों, तो डायमंड का बिल्कुल सिंपल सा ये देखिए टेट्राहेड्रल होता है, प्रत्येक कार्बन चार अदर कार्बन से सराउंडेड होता है, जुड़ा होता है। और इस तरह से आप ये देखोगे बच्चों यहां पर हाइब्रिडाइजेशन sp3। तो देखो बच्चों हाइब्रिडाइजेशन अलग अलग है, तो आंसर नहीं होगा। अब हम बारी करते हैं ऑप्शन टू की। ऑप्शन टू में क्या लिखा है बच्चों, SiO2। पहले ऑप्शन में, पहले क्वेश्चन में मैंने बताया था SiO2 3D network structure होता है बच्चों। तो इसमें हाइब्रिडाइजेशन आप देख लो चार सिग्मा से सराउंडेड होता है, तो ये sp3 hybridisation होगा बच्चों। ठीक, SiC silicon carbide, silicon carbide बिल्कुल डायमंड लाइक स्ट्रक्चर एक्सप्लेन होता है बच्चों, इसका संरचना बिल्कुल डायमंड की तरह होता है। प्रत्येक silicon, each silicon is surrounded by each carbon atom and each carbon is surrounded by four other silicon atom बच्चों। तो इस तरह से यहां पर भी आप देखोगे चार सिग्मा से सराउंडेड होता है बच्चों, तो ये भी आपका sp3 hybridisation. तो देखो ये लिखा है बच्चों, क्वेश्चन ये कह रहा है कि किसमें सेम हाइब्रिडाइजेशन होता है। तो यार ये देखो सिलिकॉन हो गया और ये सिलिकॉन है ना, तो यहाँ पर दोनों में sp3 आ रहा है, स्ट्रक्चर हमने ड्रा किया, तो इसलिए Best answer would be option 2। तो देखो आंसर तो मिल गया बच्चों, हालांकि अब अदर स्ट्रक्चर भी आप चाहो तो देख सकते हो, है ना। अब चूंकि हम एक्सप्लेन कर रहे हैं तो इसलिए हम सबको बना ही देते हैं। तो जब हम सबको बनाएंगे तो ये B2 bridge bonding structure है बच्चों, तो ये B2 जो ब्रिज बॉन्डिंग स्ट्रक्चर, ये ऐसा इस तरह से, ये H और ये H और ये H और ये H, तो इस तरह से इसका हाइब्रिडाइजेशन sp3 और इसका हाइब्रिडाइजेशन sp3। तो ये देखो बच्चों, ये डाइबोरेन I2Cl6 का स्ट्रक्चर अपन लोग ड्रा कर लेते हैं बच्चों। आई, I2 भी क्या है, ये ब्रिज बॉन्डिंग का स्ट्रक्चर है बच्चों, ठीक है। तो जब स्ट्रक्चर ब्रिज बॉन्डिंग वाला है, यहां भी क्लोरीन, यहां भी क्लोरीन, इस तरह से ये क्लोरीन, इस तरह से ये क्लोरीन, यहां लोन पेयर, यहां लोन पेयर और यहां लोन पेयर। तो ये हाइब्रिडाइजेशन इस आयोडीन का, इस आयोडीन का आपका sp3d2 और ये sp3d2, ठीक। तो ये एक्चुअली ये हाइब्रिडाइजेशन हो जाएगा, ठीक है, और ये आयोडीन आपका sp3d2। तो यहां पर बच्चों ये भी आंसर नहीं होगा अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्योंकि एक sp3 एक sp3d2। अब ये देखो बच्चों, ये वाला देखोगे तो ये वाला आयनिक है एक्चुअली, चौथा ऑप्शन एल्यूमिनियम 3 प्लस और ये 3F minus, तो ये आयनिक कंपाउंड है और आयनिक कंपाउंड में कोई हाइब्रिडाइजेशन हम लोग नहीं देखते हैं, ठीक। अगला क्वेश्चन आता है AlCl3। तो AlCl3 का स्ट्रक्चर आप बनाएंगे तो ये क्लोरीन, ये क्लोरीन और ये क्लोरीन, तो यहाँ sp2, तो ये देखिए 3 सिग्मा है इसलिए sp2। तो इस तरह से हम एक्सप्लेन कर दिए बच्चों स्ट्रक्चर बना करके। अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, ठीक। तो अगला क्वेश्चन हम लोग ये देखेंगे। अब अगला क्वेश्चन बच्चों, तो बच्चों अगला क्वेश्चन है हमारा 54, सॉरी 53, हाइब्रिडाइजेशन ऑफ कार्बन। तो hybridisation of carbon in calcium cyanamide. तो कैल्शियम साइनामाइड बहुत ही सिंपल स्ट्रक्चर है, कैल्शियम और साइनामाइड। तो इसका स्ट्रक्चर बना लीजिएगा आप लोग, कैल्शियम साइनामाइड, ये देखिए, तो कैल्शियम का चार्ज 2 प्लस है और इस पे 2 माइनस, तो आपको साइनामाइड का स्ट्रक्चर बनाना है। तो इसका स्ट्रक्चर आप बनाइएगा तो ये साइनामाइड का N, ये लुईस डॉट स्ट्रक्चर है ना, ये कार्बन और नाइट्रोजन का जो है तो ऑक्टेट पूरा कराना है आपको, इसका 1 माइनस, और कार्बन का हाइब्रिडेशन आप, आप देख सकते हो, कार्बन का हाइब्रिडेशन क्या होगा बच्चों, ये sp, sp का मतलब होता है लीनियर स्ट्रक्चर। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है ये, बाकी होंगे नहीं, बाकी होंगे नहीं, बाकी होंगे नहीं, ठीक है, क्योंकि कार्बन पूछ रहा है तो ये बड़ा सिंपल स्ट्रक्चर है बच्चों। अब अगला क्वेश्चन है बच्चों, ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारा 54, तो 54 है जो बच्चों, क्या लिखा है कि following molecule does not have coordinate bond, मतलब किन में कोऑर्डिनेट बॉन्ड नहीं है। तो कोऑर्डिनेट बॉन्ड जिनमें नहीं है बच्चों, उसके लिए आपको स्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा, क्योंकि देखो केमिकल बॉन्डिंग में कुछ ऐसे एग्जांपल्स होते हैं, है ना, बिना कोऑर्डिनेट, बिना स्ट्रक्चर बनाए आप इसको कर ही नहीं सकते। ठीक, तो सबसे पहली बात, एक एक का स्ट्रक्चर आप ड्रा कर लो बच्चों, है ना। पूछा है डज not have, मतलब किसमें कोऑर्डिनेट बॉन्ड नहीं है। तो अब आप देखोगे जिसमें कोऑर्डिनेट बॉन्ड होगा वो आंसर नहीं होगा, और जिसमें नहीं होगा वो आंसर होगा। समझ गया मैं क्या कह रहा हूं? ठीक है, तो जैसे पी, पी एच फोर, तो एक इसका तरीका है कि सेंट्रल एटम पर अगर कोई पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज होता है बच्चों, ठीक, तो उसमें कोऑर्डिनेट बॉन्ड प्रेजेंट होता है, क्योंकि इसके एक लोन पेयर होता है और ये अपना H plus ion को देगा, तो इस पर प्लस आएगा। अगर इसका ऐसे सही स्ट्रक्चर बनाओगे, मॉडर्न स्ट्रक्चर डेटिव बॉन्ड के अकॉर्डिंग, तो यहां पर पॉजिटिव चार्ज आएगा। ठीक, मतलब इसमें है तो है, तो ये आंसर नहीं है। अब NO2 को देखना है बच्चों, तो NO2 का आप क्या करोगे बच्चों, NO2 odd electron, यहां पर एक डेटिव बॉन्ड होगा और एक ऑड इलेक्ट्रॉन, ये एक ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज है, इसलिए ये डेटिव बॉन्ड बना रहा है, तो इसका मतलब इसमें डेटिव बॉन्ड है, मतलब ये आंसर नहीं है। अब आता है ओजोन का बच्चों, ओजोन में भी आप देख लो बच्चों, ओजोन के भी स्ट्रक्चर में एक डेटिव बॉन्ड प्रेजेंट होता है, क्योंकि एक ऑक्सीजन अपना लोन पेयर इस ऑक्सीजन को डोनेट करेगा और इस तरह से ये डेटिव बॉन्ड, मतलब ये आंसर में नहीं होगा। अब बारी आती है क्वाड कार्बोनेट की, तो कार्बोनेट का स्ट्रक्चर आप देख लो, CO और ये CO minus और CO minus, ये देख लो, तो यहां पर सारे माइनस ऑक्सीजन एटम पर आते हैं और कार्बन टेट्रावेलेंट है, ये तो आपको पता ही है, इसलिए है ना इसमें डेटिव बॉन्ड नहीं है। तो बच्चों इस तरह से अपन ये देखेंगे, यहां पर ये आंसर होगा। ठीक, क्या होगा, ये आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं बच्चों, अगला सवाल, तो इसमें लिखा है डज not have में, मतलब आंसर 4 होगा। ठीक, तो अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं बच्चों 55। तो 55 क्वेश्चन, तो ये 55 क्वेश्चन की बात बारी आती है बच्चों। तो देखोगे 55 क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि linear structure is assumed by, तो इसमें लीनियर स्ट्रक्चर किसका है बच्चों? तो बड़ा सिंपल सवाल है, लीनियर, लीनियर का मतलब है समझिए, फिर से आपको, आपको क्या करना पड़ेगा, स्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा। तो स्ट्रक्चर बनाइएगा और फटाफट है ना इस केमिकल बॉन्डिंग का है ना आनंद लीजिए। तो बच्चों देखिए यहां पर ओ और इस तरह से, सॉरी ये सी दिया है बच्चों, तो यहां पर सी आएगा बीच में और इधर एन आएगा और इस तरह से आपका बच्चों ये देखो इस पर एक माइनस आ जाएगा। तो हाइब्रिडेशन sp है और sp वाले का स्ट्रक्चर लीनियर होता है बच्चों, जैसा कि आपको पता ही है। इसी तरह से सी एस टू का, सी एस टू का एस और ये एस, ये भी एस पी और ये लीनियर, ठीक। एनओ टू प्लस का, एनओ टू प्लस का बच्चों, तो यहां पर भी आप स्ट्रक्चर बना लीजिए सब लुईस डॉट स्ट्रक्चर में, आपको पता है, और ये भी आपका लीनियर होगा। अगला सवाल है सॉलिड। ये बड़े बच्चों ये देखो, तो लीनियर में ये आएंगे, ये आएंगे, ये आएंगे। Linear with respect to central atom की बात कर रहा है, वैसे ये अंडरस्टूड है वैसे, है ना, लीनियर में इसको देखेंगे। और ये चौथा वाला ऑप्शन देखेंगे तो बेरिलियम हाइड्राइड, तो बेरिलियम हाइड्राइड बेटा सॉलिड लिखा है, सॉलिड का मतलब ये पॉलीमर होता है और ब्रिजिंग स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। तो ब्रिजिंग स्ट्रक्चर में आप ये देखेंगे, ये एच, ये एच, ऐसे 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 ऐसे, तो ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर आगे बनता रहेगा बच्चों, ये आगे चलता रहेगा। तो ये हाइब्रिडेशन sp3, sp3 मतलब ये नॉन प्लेनर, ठीक है। और वैसे पॉलीमेरिक लीनियर तो कह सकते हो, लेकिन लीनियर का मतलब है with respect to central atom. तो यहां पर अपने अंडरस्टूड है, अपने आप समझना है हमको कि लीनियर बोल रहा है तो हमें सेंट्रल एटम के रिस्पेक्ट में सोचना है, ठीक है। तो ये सेंट्रल एटम के रिस्पेक्ट में ये टेट्राहेड्रल होता है, ये लीनियर नहीं होता है, इसलिए ये आंसर नहीं होगा बच्चों। तो ऑप्शन इसमें 1 2 3, तो ये Best आंसर आएगा आपका 3, और बाकी आंसर नहीं होंगे बच्चों, ठीक है। अगले क्वेश्चन में हम लोग डिस्कस करते हैं बच्चों, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन 56 नंबर आता है, और 56 मतलब 56 वाले में आपको देखना है क्वेश्चन को। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है बच्चों, क्वेश्चन ये कह रहा है कि which of the following pair of molecule will have permanent dipole moment, माने ऐसा कौन सा स्पीसीज है जिसमें परमानेंट डाइपोल मोमेंट होता है बच्चों। तो परमानेंट डाइपोल मोमेंट के बारे में आपको देखना है। जैसे एक एक स्ट्रक्चर ड्रा करिएगा आप लोग बच्चों, तो स्ट्रक्चर जब ड्रा करेंगे तो ये NO2, ये डेटिव बॉन्ड बनेगा, अभी थोड़ी देर पहले हमने बताया था, है ना। यहां पर, यहां पर बच्चों, यहां पर एक सिंगल ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज है, ठीक है, डेटिव बॉन्ड प्रेजेंट होगा। मतलब यहां पर कोई ना कोई देखो, जैसे मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन पेयर को खींचता है, लोन पेयर या ऑड इलेक्ट्रॉन का जो मोमेंट होता है वो आउटवर्ड फ्रॉम the atom होता है। तो इस तरह से दोनों एक दूसरे के वेक्टर को कैंसिल नहीं कर पाएंगे, तो ये परमानेंट पोलर होगा। तो यहां पर भी स्ट्रक्चर बना करके और बॉन्ड पेयर मोमेंट और लोन पेयर मोमेंट दोनों का सम करिएगा। फिजिक्स पढ़ते हैं बच्चों, वेक्टर को सम किया जाता है या वेक्टर को सब्सट्रैक्ट किया जाता है, इस तरह से नेट इफेक्ट देखा जाता है और नेट इफेक्ट देख करके हम लोग यहाँ पर डिस्कस कर लेंगे। तो ये पोलर होगा, मतलब ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल आउट नहीं कर पाएंगे, तो म्यूनेट नॉन जीरो हो जाएगा बच्चों। CO2 की बात करते हैं बच्चों, CO2 में क्या होता है, देखो ये लीनियर होता है। अब लीनियर होता है तो इसका जो बॉन्ड पेयर मोमेंट होगा लीनियर 180 डिग्री पर होगा। अब ये 180 डिग्री पर होता है बच्चों, तो ये एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देता है, तो इसलिए ये नॉन पोलर होगा। तो ये नॉन पोलर और एक पोलर, तो एक है पोलर और दूसरा है नॉन पोलर, तो इसलिए ये आंसर नहीं होगा। लिखा है pair of molecule will have permanent dipole moment, आप समझिएगा। ठीक इसी प्रकार से NO2 दूसरा एग्जांपल आप देखोगे बच्चों, तो दूसरा एग्जांपल में आप देखो ओजोन और NO2, तो NO2 का स्ट्रक्चर बना हुआ है, आप ओजोन का चाहें तो बना सकते हैं। तो ओजोन का स्ट्रक्चर इस तरह से आप देख लो। तो यहां पर भी देखो बेंट स्ट्रक्चर है, ये बॉन्ड पेयर मोमेंट और ये लोन पेयर, तो लोन पेयर का मोमेंट ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल आउट नहीं करेगा, इसलिए दोनों ये जो है तो परमानेंट पोलर होगा, मतलब ये आंसर हो सकता है, होगा। आगे चेक करते हैं क्योंकि इसमें ऑक्सीजन इधर इधर और इधर, ठीक है, तो एक तरफ बॉन्ड पेयर मोमेंट और लोन पेयर मोमेंट इस तरह से आप देखेंगे। अगला सवाल है ये वाला देखते हैं question number three. Question number three में S I F four C O two बना दिए हैं बच्चों। अब एस I F four का स्ट्रक्चर बना लीजिएगा। तो S I F four structure के बारे में आप देखिए, ये टेट्राहेड्रल होता है बच्चों, और टेट्राहेड्रल में इसका बॉन्ड पेयर मोमेंट आप चेक करें तो बॉन्ड पेयर मोमेंट आप कैसे चेक करेंगे, एक इधर डायरेक्शन में एक इधर। वैसे टेट्राहेड्रल का जो थीटा होता है 109 डिग्री है ना, टू एट मिनट्स, तो इसका जो नेट रिजल्टेंट होएगा वो है ना उन दोनों के बीच में होगा, इस तरह से ये यहां पर, ये यहां पर, ये यहां पर, तो नेट रिजल्टेंट जीरो हो जाएगा, मतलब ये भी नॉन पोलर होगा, ठीक है, क्योंकि इसका कोई मोमेंट है ना, सम ऑफ जो तो bond pair moment, net resultant of bond pair moment will be zero, ठीक। तो इस तरह से ये भी आपका है ना आंसर नहीं होगा। अब आता है इसमें, तो ये स्ट्रक्चर इसका जीरो, इसका नॉन जीरो, तो आंसर ये भी नहीं होगा। तो देखो बच्चों, इसका सीधा सीधा जवाब आपको मिल गया कि भाई दोनों पेयर ऑफ स्पीसीज का मतलब होता है दोनों, दोनों स्पीसीज में आपको क्या करना है, दोनों स्पीसीज में आपको है ना बॉन्ड पेयर मोमेंट और लोन पेयर मोमेंट दोनों का सम करना पड़ेगा, जिसमें नेट रिजल्टेंट जीरो आता है वो नॉन पोलर, जिसमें नेट रिजल्टेंट नॉन जीरो आता है वो क्या हो जाएगा पोलर। ठीक है बच्चों, आगे सवाल करते हैं हम लोग, ठीक है। तो अगला सवाल है बच्चों, देखिए अगला सवाल है 57 नंबर क्वेश्चन। और 50 नंबर 7 में क्या कहता है, which of the following है ना order of the element is not according to given properties. मतलब जो ऑर्डर दिया है और उसमें जो एलिमेंट का ऑर्डर दिया हुआ है, ठीक है, उसमें जो प्रॉपर्टीज डिफाइंड है बच्चों, इनके अकॉर्डिंग इनको चेक करना है। तो कैसे चेक करेंगे इसको देखिएगा। तो इसको चेक करेंगे तो सबसे पहले लिथियम वाला दिया है ऑप्शन ए में। तो देखो बच्चों, लिथियम से रूबिडियम की तरफ जाएंगे, यानी डाउन साइड जाने पर, है ना, क्या बढ़ता है बच्चों, रेडियस। डाउन साइड जाने पर सेल नंबर बढ़ेंगे, सेल नंबर बढ़ेंगे तो रेडियस बढ़ेंगे। ये बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, ये आंसर नहीं हो, हाँ ये not given लिखा है, सॉरी not, not का मतलब है ये आंसर नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि ये करेक्ट है। अगला देखिए आयोनाइजेशन एंथैल्पी, तो इसको हम थोड़ा सा आयोनाइजेशन एंथैल्पी को चेक कर लेते हैं बच्चों। जैसे कार्बन है, कार्बन के आगे आपका नाइट्रोजन और ऑक्सीजन और फ्लोरीन, ऐसे इसका, इसका कॉन्फ़िगरेशन देख लीजिएगा, सबको पता है, ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से आप इसको चेक करेंगे। इसका आता है आपका टू और टू एस टू और ये आपका two P three half filled और ये two S two, two P four, ये पार्शियली फील्ड और ये आपका टू एस टू और टू पी फाइव, ये इधर हेलोजन। वैसे ठीक है, तो आप इसमें देखेंगे बस एक्सेप्शन यहां पर आएगा क्योंकि हाफ फील्ड वाले का आयोनाइजेशन एनर्जी पार्शियली फील्ड से ज्यादा होता है और बाकी लेफ्ट टू राइट जाने पर आयोनाइजेशन एनर्जी बढ़ेगा बच्चों। तो इस तरह से आप देखेंगे तो फ्लोरीन का हाईएस्ट होगा, फिर इसके बाद नाइट्रोजन का मतलब ये आगे पीछे आप पीछे आगे कर देंगे तो ये सही ऑर्डर है, मतलब ये आंसर नहीं होगा। ठीक है, जो सही ऑर्डर है उसको आंसर नहीं लेना है और जो गलत ऑर्डर है उसको आंसर लेना है, क्योंकि क्वेश्चन में ठीक उसी प्रकार पूछा है। इलेक्ट्रोनिगेटिविटी, तो इलेक्ट्रोनिगेटिविटी लेफ्ट टू राइट जाने पर इलेक्ट्रोनिगेटिविटी क्या होता है बच्चों, बढ़ता है। जैसे सिलिकॉन है, सिलिकॉन से फास्फोरस है ना, और फिर ये सल्फर और फिर क्लोरीन, ये बिल्कुल सही ऑर्डर है, मतलब आंसर ये भी नहीं है। अब पूछा है, फिर दूसरा दिया है फोर का इलेक्ट्रोनिगेटिविटी ऑर्डर, तो ये देखो गलत दिया है बच्चों, क्योंकि हम ग्रुप में जब जाते हैं down side fluorine to iodine जब जाते हैं तो फ्लोरीन टू आयोडीन चलेंगे तो इलेक्ट्रोनिगेटिविटी डिक्रीज होता है। जैसे मान लो ये फ्लोरीन है, ये क्लोरीन है, ये ब्रोमीन है और ये आयोडीन, तो टॉप टू बॉटम चलेंगे तो इलेक्ट्रोनिगेटिविटी क्या होगा बच्चों, इलेक्ट्रोनिगेटिविटी डिक्रीज करता है, तो ये गलत ऑर्डर है, इसलिए ये उत्तर होगा। इस तरह से बड़े सिंपल ट्रिकी क्वेश्चंस हैं, बहुत आराम से सॉल्व किए जा सकते हैं, है ना, सिंपल सिंपल क्वेश्चन है बच्चों। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ठीक, तो अगला क्वेश्चन है हमारा 58 वाला। तो 58 में क्या लिखा है बच्चों, सिंपल सा क्वेश्चन ये लिखा है कि भैया correct order of metallic character, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, ये टेंथ लेवल का क्वेश्चन है, है ना। मेटल नॉन मेटल पढ़ते हो, left to right non metallic character बढ़ता है, top to bottom metallic character बढ़ता है, ठीक। तो इस तरह से आपको देखना है। अब क्वेश्चन को देख लो, एग्जाम्पल दिए, देखो जो नॉन मेटल होता है ये तो इतना पहचानते हो कौन मेटल है कौन नॉन मेटल है, तो एलिमेंट में देख लो बच्चों, तो एलिमेंट में आप देखोगे, देखो ये मेटल कहलाते हैं, ये जितने भी मैंने लिखे हैं, सॉरी सोडियम है, मैग्नीशियम है, बेरिलियम, ये मेटल कहलाते हैं, ठीक है, ये मेटल है और बाकी नॉन मेटल है, ये आपको दिख रहा है। तो नॉन क्या लिखा है, करेक्ट ऑर्डर ऑफ मेटेलिक, तो नॉन मेटल को पहले कर लो, है ना। तो जैसे फास्फोरस सिलिकॉन, ये फास्फोरस से सिलिकॉन, है ना, ये ऐसा दिया, ये गलत है, वैसे सिलिकॉन पहले आता है, फिर इसके बाद फास्फोरस, तो ये नॉन मेटेलिक नेचर बढ़ता है, ठीक। फिर डाउन साइड आप जाते हैं तो बेरिलियम आता है, ये Mg आता है, तो ये मेटेलिक नेचर बढ़ता है। फिर आप सोडियम है इधर लेफ्ट में है, तो आप ये देखेंगे मेटेलिक नेचर, तो सबसे ज्यादा मेटेलिक इसका, फिर इसका, फिर इसका, और ये नॉन मेटेलिक नेचर है, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग आंसर क्या होगा, इंक्रीजिंग ऑर्डर में सिलिकॉन है ना, फास्फोरस सबसे, ये वाला आंसर आएगा बच्चों। ये देखो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, क्योंकि फास्फोरस ये नॉन मेटल है, मोस्ट नॉन मेटल, फिर ये लेस नॉन मेटल, फिर ये लेस मेटल, फिर ये मोर मेटल, फिर ये आपका मोस्ट मेटल, तो ये आंसर जाएगा, बाकी कोई आंसर नहीं होगा। ये ट्रिकी क्वेश्चन है बच्चों। अगला सवाल हम लोग देखते हैं 59 वाला। तो 59 वाला क्वेश्चन क्या कह रहा है बच्चों, which of the following, which of the following is correct arrangement of the ionic conductivity. तो बच्चों देखो एक्चुअली बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, आयनिक कंडक्टिविटी का करेक्ट ऑर्डर आपको चेक करना है। तो आयनिक कंडक्टिविटी का करेक्ट ऑर्डर आप कैसे देखोगे बच्चों, देखो इसमें एक है आयनिक मोबिलिटी। देखो बच्चों एक छोटा सा कंसेप्ट है, वैसे ये एस ब्लॉक में दिया है, hydration, hydration is directly proportional to charge upon radius. अच्छा रेडियस जो होते हैं आयन का, इसमें केटायन एनायन कोई भी हो सकता है बच्चों, ठीक है। तो अपन ये देखते हैं कि जैसे अगर अपन एक्वस ना लिखें, जैसे केवल लिथियम लिख दें, सोडियम लिख दें और पोटेशियम लिख दें, तो आप ऐसे देखोगे तो लेफ्ट टू राइट साइज बढ़ता है बच्चों। तो साइज की बात करते हैं तो ऐसा ऐसा किसमें, इन गैस में, है ना, ये गैसियस आयन में है। लेकिन जब इसे आप पानी में डिसॉल्व करोगे तो पानी में डिसॉल्व करोगे तो पानी में डिसॉल्व करोगे इन वाटर, तो इन वाटर ये एक्वस हो जाएगा। तो एक्वस का मतलब जब आप इसे पानी में डिसॉल्व करते हो तो ये एनर्जी रिलीज करता है, हाइड्रेशन का मतलब यही होता है। तो जो छोटा आयन होगा, जैसे ये छोटा है तो इसकी हाइड्रेशन ज्यादा हो जाएगी, हाइड्रेशन इसकी क्या हो जाएगी ज्यादा, ऐसे ऐसे। तो जो छोटा आयन होगा बच्चों पानी में बड़ा आयन बन जाता है, और जब बड़ा आयन बनता है तो समझ लो उसकी आयनिक मोबिलिटी कम। देखो सीधी बात है ना, जो फुर्तीला होगा, छोटा होगा, वो तेज भागेगा, जो मोटा हैवी होगा वो है ना धीरे धीरे स्लो स्लो चलेगा। तो बच्चों बड़ा सिंपल सा सवाल है कि पानी के अंदर एक्वस में ये बड़ा मोटा भाई बन जाएगा, पानी के अंदर जो बड़ा था वो छोटा रहेगा। तो देखो इसकी मोबिलिटी कम, इसकी मोबिलिटी ज्यादा, और जिसकी मोबिलिटी ज्यादा होती है बच्चों उसकी कंडक्टिविटी ज्यादा होती है। तो द Best आंसर साइज में जो बड़ा होगा उसकी आयनिक मोबिलिटी ये क्लियर कट दिख रहा है, बाकी ऑप्शन में नहीं होंगे बच्चों, ठीक। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं बच्चों। तो अगला सवाल है 60 नंबर। तो 60 नंबर वाला जो सवाल है बच्चों क्या कह रहा है बच्चों question, which oxide has maximum thermal stability. अब देखो बच्चों ऐसे सवाल जो होते हैं ना, इसको लैटिस एनर्जी से हम लोग चेक करते हैं। वैसे थर्मोकेमिस्ट्री में भी आता है, थर्मोडायनेमिक्स में भी लैटिस एनर्जी के बारे में दिया है, वैसे दिया है तो इसको आप देख लो। बेरिलियम के नीचे मैग्नीशियम, ये टू प्लस, ये टू प्लस, और कैल्शियम ये टू प्लस, और ये बेरियम, कैल्शियम नहीं है स्ट्रांसियम दे दिया है, कोई बात नहीं, आप उसके जगह में स्ट्रांसियम लिख लीजिए, ठीक है। ये टू प्लस, क्योंकि मैंने इसलिए प्लस ले लिया। देखो ऑक्साइड तो कॉमन है, है ना, ऑक्साइड सब में है तो कॉमन है। अब देखो इसको lattice energy is directly proportional to Q1 Q2, मतलब Q1 Q2, यानी ये मान लो ये Q1 है और ये Q2 है, रेडियस आपके टाइम, ठीक है, RC plus RA, तो ये रेडियस C का मतलब ये केटायन, E का मतलब ए का मतलब हो जाएगा वो सॉरी इसका मतलब हो जाएगा ये एनायन। तो देखो A का मतलब ये RC हो जाएगा, है ना, और ये आपका हो जाएगा radius of radius of cation. तो इस तरह से अपन देखेंगे तो यहां पर इसका सम, तो डाउन साइड जाने पर रेडियस बढ़ेगा, रेडियस बढ़ेगा तो लैटिस एनर्जी घटेगा, और lattice energy is directly proportional to thermal stability, TS का मतलब थर्मल स्टेबिलिटी। तो सबसे ज्यादा मैक्सिमम जो दिखाएगा थर्मल स्टेबिलिटी, वो मैक्सिमम थर्मल स्टेबिलिटी ये बेरिलियम का होगा, तो इसलिए ये ऑप्शन होगा और लिस्ट में ये, तो बाकी नहीं होंगे बच्चों, ये अंडरस्टूड सी बात है, इसलिए है ना, समझ गए होंगे आप मेरे ख्याल से, है ना, बहुत आसान क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं हम लोग बच्चों, अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है 61, और 61 में क्या लिखा है बच्चों, which of the following elements does not form super oxide. देखो बच्चों सुपर ऑक्साइड केवल अल्कली मेटल के है ना एलिमेंट्स बनाते हैं, अल्कली मेटल मतलब ग्रुप वन के, जैसे पोटेशियम से लेकर के सीजियम तक बनाते हैं, और ग्रुप टू के सुपर ऑक्साइड बना सकते हैं वो भी कैल्शियम से बेरियम तक, तो बाकी ये सुपर ऑक्साइड नहीं बनाते हैं। तो ये जो ग्रुप टू के सारे एलिमेंट ग्रुप टू के हैं, तो इसलिए ये आंसर ये होगा आपका फोर, और बाकी आंसर नहीं होगा, ये आप ध्यान रखिएगा, ठीक। मतलब आंसर का मतलब ऑल में मतलब सब आ गया, ऑल का मतलब ऐसा मत समझिएगा, है ना, ऑल का मतलब क्या हो गया, ऑल का मतलब मैं ये बता रहा हूं कि ऑल में आपका ये बेरिलियम, बेरियम, मैग्नीशियम और कैल्शियम, ये ऑल, तो इसलिए जब ऑल का मतलब केवल और केवल आंसर फोर आएगा, मैं भले टिक कर दिया हूं, इसका मतलब ये फोर, यानी इनमें टिक नहीं करना है आपको, फोर में टिक करना है, सभी सुपर ऑक्साइड नहीं बनाते हैं, ठीक। चलिए अगला सवाल देखते हैं बच्चों, है ना। तो अगला सवाल में आता है आपका, देखो ये थोड़ा सा बढ़िया क्वेश्चन है, एस ब्लॉक का है, कलरलेस सॉलिड है, इसको हीट करने पर CO2 gas देता है बच्चों। आगे लिखा है एक व्हाइट रेसिड्यू भी देता है जो कि पानी में सॉल्युबल हो जाता है, और फिर से है ना उस रेसिड्यू को जब एसिड मिलाते हैं बच्चों तो ये CO2 फिर से देता है। तो बड़ा अच्छा सवाल है, मतलब एक सवाल डाउट आएगा। देखो जिसको हीट करोगे CO2 देगा, फिर से रेसिड्यू मिलेगा, फिर CO2 देगा, तो मतलब CO2 देने वाला दो प्रोडक्ट होना चाहिए, है ना। तो देखो एक ही सवाल है इसमें बच्चों, कार्बोनेट है, बाइकार्बोनेट, तो बाइकार्बोनेट को जब आप हीट करते हो तो ये कार्बोनेट बनता है और CO2 देता है बच्चों, और CO2 के साथ पानी देता है, लेकिन क्वेश्चन में CO2 का जिक्र किया है। और फिर से आप इसमें अगर एसिड मिलाते हो HCl, तो एसिड मिलाओगे तो ये फिर से CO2 देगा। तो मात्र ये सवाल है कि कोई बाइकार्बोनेट है और बाइकार्बोनेट है ना हीट करने के बाद CO2 देगा और ये आपका कार्बोनेट देगा, कार्बोनेट में एसिड मिलाओगे तो फिर से CO2 देगा तो दो बार देने वाला। अब क्वेश्चन आता है, देखो ये तो हो नहीं सकता। अब क्वेश्चन आया कि सर है ना थ्री और फोर में से कौन होगा, तो सबसे बड़ा चीज मैं आपको बता देता हूं, ग्रुप टू के जितने बाइकार्बोनेट होते हैं वो सॉलिड स्टेट में एग्जिस्ट नहीं करते, ये फैक्ट है, है ना, ये आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए। तो इसलिए आंसर Best आंसर होगा आपका ये फोर, और ये आंसर नहीं होगा, है ना, क्योंकि calcium bicarbonate, barium bicarbonate, beryllium bicarbonate, group two का कोई भी बाइकार्बोनेट सॉलिड स्टेट में एग्जिस्ट नहीं करता है। At room temperature they always exist in liquid state, ठीक। तो ये आप फैक्ट है, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, आंसर फोर होगा। अगला सवाल करते हैं बच्चों। अगला सवाल है हमारा, देखिए सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री के बारे में हम देखते हैं बच्चों, which of the following statement are true about second A group element. बहुत ही गजब का सवाल है, मतलब ये एस ब्लॉक का है, है ना, डायगोनल रिलेशनशिप में भी लिखा है, एनामलस बिहेवियर में लिखा है, सिमिलरिटीज में लिखा है, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है बच्चों ये, है ना, थोड़ा सा पढ़ना तो पड़ता है। देखो बच्चों, है ना, Chemistry का है, थोड़ा इंफॉर्मेटिव है, कंसेप्चुअल भी है, बहुत सारी बातें हैं। तो यहाँ पर ट्रू अबाउट क्या लिखा है, ग्रुप टू। ग्रुप टू का मतलब आपका देखिए बेरिलियम से बेरियम, ये आपका ग्रुप टू कहलाता है बच्चों, group two A, alkali earth metal group. इसमें कहता है कि पहला स्टेटमेंट ये नाइट्राइड इन एयर, बिल्कुल सही बात है भैया। देखो एयर, एयर का मतलब, एयर में तो आपको पता ही है ना भैया, एयर का मतलब होता है इक्कीस परसेंट और अठहत्तर परसेंट नाइट्रोजन। यार बड़ा सिंपल सी बात है, है ना, ऑक्साइड भी बनाएगा और नाइट्राइड भी बनाएगा, मतलब ये ट्रू स्टेटमेंट है, मतलब आप इसको ट्रू मान सकते हो। बेरिलियम बिल्कुल एम्फोटेरिक होता है, सही है, फैक्ट है। कैल्शियम आयनिक साल्ट है, बिल्कुल सही है, बीच में कैल्शियम आता है और हाइड्रोजन के साथ ये कैल्शियम हाइड्राइड बनाता है जो कि आयनिक होता है, ये सही है। सॉल्ट लाइक स्ट्रक्चर बनाता है, बिल्कुल सही है। तो देखो ये भी ट्रू, ये भी ट्रू। अब लिखा है ऑल स्टेटमेंट आर करेक्ट, तो क्या लिखा है, फोर्थ ऑप्शन होगा, ठीक है ना, फोर्थ ऑप्शन होगा, करेक्ट होगा, क्योंकि तीनों जो है तो करेक्ट है। अगला सवाल देखते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन है बच्चों हमारा 64। तो 64 में हमारा क्वेश्चन आता है कि नाइट्रेट, क्या लिखा है बच्चों, sodium nitrate on heating gives. तो इसका हीटिंग इफेक्ट है, ये भी एस ब्लॉक का ही क्वेश्चन है और बहुत जोरदार क्वेश्चन है। इसे आप हीट करते हो तो एक्चुअली क्या होता है, ये NaNO2 बनाता है बच्चों और प्लस O2 देता है। तो देखिए O2 gas देगा, तो देखो ये तो सॉल्ट है, तो ये सॉल्ट तो कहीं पर दिया नहीं है, केवल क्या देगा, O2 gas. तो O2 gas के लिए केवल Best आंसर वन बनता है, बाकी आंसर होगा नहीं, इसलिए Best आंसर जो है तो आपका ये जाएगा बच्चों, ठीक, हीटिंग इफेक्ट का है। अगला सवाल हम लोग देखते हैं बच्चों। तो अगला सवाल बच्चों देखिए, अगला सवाल क्या कहता है कि the structure of H two O two, ये हाइड्रोजन एंड इट्स कंपाउंड का सवाल है।
H2O2 का स्ट्रक्चर क्या होता है, प्लेनर नॉन प्लेनर क्या होता है। तो देखो बच्चों, इसके स्ट्रक्चर बनाने पड़ेंगे, बिना बनाए देखो केमिकल बॉन्डिंग में ये चीज यही तो सिखाती है हमको, है ना, क्योंकि स्ट्रक्चर से क्वेश्चन है ना हर किसी कंपटीशन में आता है बच्चों। तो ये actually open book like structure होता है, खुली किताब की तरह होता है बच्चों, और खुली किताब की तरह जो स्ट्रक्चर होगा, जैसे ये ऐसे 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 ऐसे, ये ओपन बुक लाइक टाइप का स्ट्रक्चर होता है। सुनो बच्चों, इसका प्लेन अलग होता है, इसका प्लेन अलग होता है, ये अलग प्लेन में होगा, ये अलग प्लेन में होगा, इसलिए the best answer is non planar, structure is non planar, बाकी आंसर नहीं होंगे बच्चों, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगला सवाल है बच्चों हमारा 66 वाला क्वेश्चन है। 66 वाला क्वेश्चन क्या कहता है, which of the following is diamagnetic. बच्चों ये मॉट का क्वेश्चन है, कौन डायामैग्नेटिक है। तो इसको देखो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी 11th के बॉन्डिंग में दिया है और बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत रिलेवेंट क्वेश्चन होता है बच्चों, इसको भी आपको ठीक से देना पड़ेगा। तो जैसे <clears throat> डायामैग्नेटिक, तो डायामैग्नेटिक में आप क्या करिएगा, एनर्जी लेवल डायग्राम आप बना लीजिएगा, एनर्जी लेवल डायग्राम। तो एनर्जी लेवल डायग्राम में जैसे N2 का हम बनाते हैं बच्चों, तो N2 का ये sigma one S, sigma star one S, ये आप बना चुके हो, सिग्मा टू एस और सिग्मा स्टार टू एस, और ये आपका पाई है ना टू पी एक्स और ये पाई टू पी वाई, एक बॉन्डिंग बीएमओ और एक एबीएमओ होता है, और ये सिग्मा टू पी, ये आपका जेड बीएमओ, और इसके आगे आपका pi star two P X बराबर टू पी वाई, ये भी पाई स्टार ही रहेगा, और इसके बाद ये आपका sigma star two P Z. तो देखो बच्चों यहां पर इलेक्ट्रॉन भरिएगा तो इलेक्ट्रॉन चूंकि N2 है तो N2 में 14 इलेक्ट्रॉन होता है बच्चों, 14 इलेक्ट्रॉन भरिएगा तो ये देखिए है ना, ये दो दो चार आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह। तो देखो बच्चों यहाँ कौन डायामैग्नेटिक है कौन पैरामैग्नेटिक है, ये कैसे चेक करोगे, ये आप उसके ऑर्बिटल में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है कि पेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। तो बच्चों ये एक्चुअली में पेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, तो पेयर्ड है इसलिए आपका ये डायामैग्नेटिक होगा, ठीक है। अब ये पूरा का पूरा है ना वैकेंट ऑर्बिटल है, चलिए इसकी बात हम नहीं करते हैं। तीसरा ऑप्शन, तो डायामैग्नेटिक में तो आंसर वैसे पहला ही आ जाएगा और बाकी N2 plus है। अब N2 plus है तो इसका मतलब हो गया बच्चों कि यहां से आप एक इलेक्ट्रॉन उड़ाएंगे, यहां से एक इलेक्ट्रॉन उड़ाएंगे तो ऑड इलेक्ट्रॉन आ जाएगा, बन जाएगा, तो वो पैरामैग्नेटिक हो जाएगा, ठीक। अब O2 की बात करते हैं, O2 में देखो 16, इसका टोटल इलेक्ट्रॉन 16 होता है, 16 है तो जब से 14 तक यहां गिने हो तो ये 15 और 16, ये देख लो 15 16 तो दो में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हो जाएगा, तो ये पैरा होगा, मतलब ये आंसर नहीं होगा। और आप O2 plus देख लोगे, इसको भी यहां से हटा दोगे O2 plus से, तो ये भी आंसर नहीं होगा। तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है कि कौन डायामैग्नेटिक है, तो देखोगे है ना एक ही उत्तर है बच्चों, इसका आंसर आता है 1 नंबर। अगला सवाल हम लोग देखते हैं बच्चों, अगला सवाल हम लोग देखते हैं ये है correct order of bond length. देखो बच्चों ये बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, बॉन्ड लेंथ का ऑर्डर। तो बॉन्ड लेंथ का ऑर्डर में आप क्या करेंगे, H2 दिया है तो ये भी मॉट का क्वेश्चन है कि जैसे H2 है तो सबसे पहले सिग्मा वन एस और sigma star one S, sigma one S और सिग्मा स्टार वन एस। तो ये देखो ये दो इलेक्ट्रॉन होता है और दो इलेक्ट्रॉन है तो ये पेयर्ड। तो ये देखिए बच्चों इसका बॉन्ड ऑर्डर है ना, बॉन्ड ऑर्डर एक आएगा क्योंकि N B minus N A upon two करते हो तो two minus zero upon two बराबर एक, इसका बॉन्ड ऑर्डर वन आता है। अब आप देखो H टू प्लस, जब एच टू प्लस की बात करते हो बच्चों तो यहां पर एच टू प्लस करोगे तो एक इलेक्ट्रॉन यहां से उड़ जाएगा, यानी बॉन्ड ऑर्डर आधा हो जाएगा। तो देखो बॉन्ड ऑर्डर क्या हो जाएगा, हाफ हो जाएगा। अब H टू माइनस की बात करते हो बच्चों, जब एच टू माइनस की बात अपन करते हैं तो एच टू माइनस का मतलब तीन इलेक्ट्रॉन हो जाएगा, तीन इलेक्ट्रॉन होगा तो इसका मतलब एक इलेक्ट्रॉन ऊपर जाएगा। तो यहां पर भी आप देखोगे यानी टू माइनस जीरो था तो टू माइनस वन कर दोगे तो भी ये आधा हो जाएगा, यानी यहां पर बॉन्ड ऑर्डर क्या हो जाएगा, एक बटा दो। तो एक्चुअली इसको अगर आप सॉल्व करो तो बॉन्ड ऑर्डर के अकॉर्डिंग, तो बॉन्ड ऑर्डर के अकॉर्डिंग अगर आप सॉल्व करते हो तो H two, H two plus और एच टू माइनस, ये देखिए तो बॉन्ड ऑर्डर आप देखोगे बच्चों एक आधा आधा, ये बराबर है। लेकिन अब फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये देखना है इन दोनों का बॉन्ड ऑर्डर सेम है। अब जब कोई भी दो स्पीसीज का बॉन्ड ऑर्डर सेम होता है, तो जब कोई भी दो स्पीसीज का बॉन्ड ऑर्डर सेम होता है तो उसमें है ना जिसमें इलेक्ट्रॉन ज्यादा होता है उसकी बॉन्ड लेंथ ज्यादा होती है बच्चों। तो जब हम बॉन्ड लेंथ की बात करते हैं तो बॉन्ड ऑर्डर का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, यानी ये आपका सबसे ज्यादा बॉन्ड लेंथ दिखाएगा। क्यों? क्योंकि एच टू माइनस में इलेक्ट्रॉन्स का नंबर ज्यादा होने से इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन अधिक होगा, इसलिए इसकी बॉन्ड लेंथ ज्यादा होगी। तो the best answer would be क्या हो जाएगा बच्चों, आंसर दो आएगा, ये आपको देखना पड़ेगा। और बाकी आंसर नहीं होंगे, ये आंसर नहीं, ये आंसर नहीं, केवल और केवल सेकंड आंसर होगा। इस तरह से हमने Chemistry का पूरा डिस्कस कर दिया। सिंपल क्वेश्चन था बच्चों। Thank you, have a nice day.
Welcome बच्चों, मैं प्रवीण अरोड़ा टीम CLC से अपन बात कर रहे हैं ऑर्गेनिक Chemistry के जो आपके सवाल थे, आपके टेस्ट सीरीज के पेपर में जो सवाल हैं इनऑर्गेनिक आपने डिस्कस कर लिया है। इसके आगे का जो पोर्शन है वो ऑर्गेनिक का है, इसमें अपन बात करते हैं जो सवाल है उनका सॉल्यूशन क्या है, आपके जो डाउट है उनका समाधान करते हैं। देखिए भैया क्या कह रहा है, number of possible alkyne with the formula C five H eight. C five H eight अणुसूत्र वाले यौगिक के लिए एल्काइन समावयवी बताने हैं। मतलब आपको एक सूत्र दे दिया गया, पांच कार्बन के एल्काइन बनाने हैं और एल्काइन में कितनी पॉसिबिलिटी है ये आपको देखना है। देखो बेटा क्या है, अगर मैं फाइव कार्बन की चेन लूं, ये ले लें, ये एल्केन चेन है, लेकिन मुझे कहा जा रहा है एल्काइन के लिए, क्योंकि फॉर्मूला भी क्या है, C N H two N minus two, तो एल्काइन अपने को इससे ड्रॉ करना है। एल्काइन अगर आप लोगे, जैसे हाइड्रोजन भी पूरे मेंटेन करूं तो यहाँ पे वन हाइड्रोजन आएगा, यहाँ पे टू हाइड्रोजन आएंगे, यहाँ टू आएंगे, यहाँ पे अदर थ्री आ जाएगा। तो ये टोटल आपका कंप्लीट मॉलिक्यूल हो गया सी फाइव एच एट का एल्काइन। इसको अपन क्या कहेंगे, आईयूपीएसी नंबरिंग के हिसाब से अपन यूं चले तो ये हो जाएगा पेंट वन आइन। अब इसके लिए ही अगर नेक्स्ट ऑप्शन पे जाएं अपन, फाइव कार्बन की चेन है, आइन को अगर मैं बीच में लेता हूं यहां, तो इसकी नंबरिंग अगर मैं यहां से करूंगा तो ये हो गया वन टू थ्री फोर फाइव, तो इसका नेम हो जाएगा पेंट टू आइन, ये हो जाएगा pent one yne, pent one yne. और अगर अपन यहां पे कहें तो ये हो जाएगा पेंट टू आइन। क्लियर बेटा? अब देखिए नेक्स्ट, इसके बाद हम इस फाइव कार्बन की चेन को ही लें और हमने अगर ट्रिपल बॉन्ड को यहां मूव कर दिया, पहले अपन ने टर्मिनल पे रखा, सिरे पे रखा, फिर एक स्टेप आगे लिया, फिर और एक स्टेप आगे ले, तो क्या ये वन टू थ्री फोर फाइव अपन इसको पेंट थ्री आइन कहेंगे? बिल्कुल गलत बेटा, ये नंबरिंग गलत है, ऐसा नहीं चलेगा, ये काउंट नहीं होगा क्योंकि नंबरिंग इसकी ये वाली होगी, ये इसकी परफेक्ट नंबरिंग, और ये नंबरिंग है तो इसका मतलब ये भी पेंट टू आइन है, ये भी पेंट टू आइन है, ये दोनों तो सेम हो गए, तो इसलिए अपन इसको काउंट नहीं करेंगे। अपने पास अभी तक आइसोमर कितने आए, टू। अब आगे चलें अपन तो एक ऑप्शन क्या लें, चैन ले लें बेटा फोर की, फोर की चैन लेकर के ट्रिपल बॉन्ड को ले लें हम टर्मिनल पे, लास्ट एंड पे ले लें, तो ये आपके पास बन गया but one yne. One carbon अभी और है आपके पास जो यहां पे ऐड कर दें आप, यहां ऐड करेंगे तो क्या होगा, वन टू थ्री फोर, तो ये क्या हो गया, three methyl pent but one yne, ठीक। तो इसका मतलब उसका आइसोमर हो गया। अब इसमें अपन ये सोचें कि भाई सर ब्यूटाइन तो अपन ये ले लें, ब्यूट, ब्यूटाइन में ब्यूट टू आइन, लेकिन अपन ये ले सकते हैं, लेकिन रिमेनिंग कार्बन को आप सेट कहाँ करोगे, यहाँ इन दोनों कार्बन पे तो चांस नहीं है क्योंकि इनकी तो वैलेंसी कंप्लीट हो गई है, और टर्मिनल कार्बन के ऊपर अगर अपन कार्बन लगाएंगे तो वो लॉन्ग चेन का पार्ट हो जाएगा, तो ये काउंटिंग में नहीं आएगा। तो ओवरऑल काउंटिंग में क्या आएगा, वन ये वाला मॉलिक्यूल, सेकंड ये वाला मॉलिक्यूल और थर्ड ये वाला मॉलिक्यूल। कहें तो pent one yne, pent two yne और यहाँ पे कहें तो थ्री मिथाइल ब्यूट वन आइन। तो ये आपके पास आएंगे आइसोमर के केस जो है तो ये रहेंगे। तो ओवरऑल अपन यहाँ पे कहें टू थ्री फोर फाइव, तो अपन यहाँ पे टिक करेंगे किस पे, थ्री पे। ये बताना था। क्लियर है बच्चों? नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये स्क्रीन पे है बेटा, चेक करिए क्या कहता है।
तो देखो IUPAC name of this molecule, molecule आपके सामने है स्क्रीन पे, आईयूपीएसी नेमिंग आपको बतानी है, आईयूपीएसी नेमिंग बतानी थी। तो देखो करना क्या है, सबसे पहले तो ये चेक करें मॉलिक्यूल का मेन फंक्शनल ग्रुप कौन से वाला है। तो COCl, COCl होता है एसिड क्लोराइड, अदर कोई ग्रुप आपके मॉलिक्यूल में है नहीं, तो acid chloride molecule, acid chloride जो है वो मॉलिक्यूल का मेन ग्रुप। अब एसिड क्लोराइड के कार्बन को नंबर वन दीजिए, क्योंकि ये रूल है कार्बन का ग्रुप, कार्बन कंटेनिंग ग्रुप अगर मॉलिक्यूल का मेन ग्रुप है तो उसके कार्बन को चैन में सेलेक्ट करके नंबर वन दिया जाएगा। इसको नंबर वन दिया, फिर ये नंबर टू हो गया, ये थ्री हो गया, ये फोर हो गया, ये फाइव हो गया। मैक्सिमम चैन अपन ले सकते हैं फाइव, तो मेन चेन होगी फाइव की, एसिड क्लोराइड ग्रुप है और उसके सबस्टिट्यूएंट, उसके प्रतिस्थापी कौन कौन हुए, ये टू और थ्री पे जो आपको दिखाई दे रहा है ये वाला ग्रुप, इसको अपन क्या कहते हैं, methyl group, C S three methyl. तो बोले तो मिथाइल टू थ्री पे है, तो अब ऑप्शन चेक करो, क्योंकि सबसे पहले नेमिंग शुरू होती है तो नेमिंग में क्या आता है, प्रतिस्थापी सबस्टिट्यूएंट, तो टू पे इथाइल नहीं, अपने मॉलिक्यूल में कहीं इथाइल सबस्टिट्यूएंट प्रतिस्थापी है ही नहीं, कट कर दो। टू थ्री डाई मिथाइल, हाँ टू और थ्री पे मिथाइल तो है, फाइव कार्बन की चेन है तो पेंट, बिल्कुल पेंट फाइव कार्बन की चेन है, चेन में सभी बॉन्ड सिंगल है, हाँ बिल्कुल सिंगल है। बोले तो यहाँ पे इस डबल बॉन्ड को मत ले लेना बेटा, फंक्शनल का डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड अपन नहीं ई नाइन में काउंट नहीं करेंगे, एन और फिर उसके बाद आ जाएगा ओएल क्लोराइड, सीओसीएल अपन कहें तो ओएल क्लोराइड, ये आपका आंसर आएगा कौन सा, सेकंड आंसर। ठीक, और चेक कर लो बाकी में भी, क्योंकि इसमें सारी चीजें इंफॉर्मेशन परफेक्ट है, लेकिन थ्री फोर डाई मिथाइल गलत हो गया, क्योंकि मिथाइल तो थ्री फोर पे है ही नहीं, टू और थ्री पे है। वन क्लोरो, अच्छा इसको क्लोरो सब माना तो इसका मतलब फंक्शनल ग्रुप की सही आइडेंटिफिकेशन नहीं की अगर अपन इसको क्लोरो कह रहे हैं, तो इसलिए यहाँ पे आंसर क्या आएगा, सेकंड आएगा, two three dimethyl pentanoyl chloride. चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है बेटा। इस क्वेश्चन में क्या कहना चाह रहा है हमसे, Which of the following will not show geometrical isomerism, मतलब कौन सा ज्यामितीय समावयवता प्रदर्शित नहीं करता। ये ये ध्यान दीजिए, सवाल में कहना क्या चाह रहा है, जीआई जियोमेट्रिकल आइसोमेरिज्म शो नहीं करता। तो जीआई का कंसेप्ट क्या है बेटा, आपके सामने सारे मॉलिक्यूल एल्कीन है। एल्कीन में अपन कहें तो कार्बन कार्बन जो डबल बॉन्ड होता है उसमें रोटेशन नहीं होता, रोटेशन अपन कहें तो रेस्ट्रिक्टेड होता है, बाधित होता है। अब उसमें अगर जीआई करवानी है तो यहाँ दो ग्रुप अलग होने चाहिए, यहाँ दो ग्रुप अलग होने चाहिए, तो थ्री डी के अंदर उसके अलग अलग ओरिएंटेशन बन जाते हैं, अलग अलग विन्यास बनते हैं, इन्हीं को अपन क्या कहते हैं, जीआई। तो बस अपने को चेक क्या करना होता है, यहाँ और यहाँ की दो वैलेंसी डिफर होनी चाहिए, अलग अलग ग्रुप होने चाहिए। तो अगर मैं पहले ऑप्शन में देखूं तो C S three H अलग है, क्लोरोब्रोमो अलग है, मतलब जीआई शो करेगा, हमें अपने आंसर में नहीं लेना क्योंकि उसने तो हमें कहा है जीआई शो नहीं करे, वो लेना है। अब अपन गए सेकंड ऑप्शन में, क्लोरोब्रोमो अलग है, ब्रोमो आयोडो अलग है, इसका मतलब नहीं लेना क्योंकि जीआई शो कर रहा है। थर्ड में गए C S three H, C S three H अलग अलग है, ये भी अपने आंसर में नहीं आएगा। और यहाँ गए बी आर फेनिल, यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन सी एल सी एल दोनों सेम आ गए, इन दोनों का सेम आना इस मॉलिक्यूल के अंदर जीआई नहीं होने देगा क्योंकि बाकी सब मॉलिक्यूल के अंदर वो कंडीशन फुलफिल है जो जीआई की होनी चाहिए, तो इसलिए आंसर क्या जाएगा, फोर्थ। बस सवाल को ध्यान से पढ़ना, वरना अगर आप ये सोचेंगे जीआई कौन शो करेगा तो शो तो फिर बेटा फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों कर रहे हैं, लेकिन उसने पूछा नहीं, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं बेटा। हाँ जी, हाँ क्या पूछना चाह रहा है, most stable conformer of two methyl propane. Two methyl propane का सबसे स्थायी संरूपण कौन सा है, ये पूछना चाह रहा है। तो सबसे पहले अपना काम होना चाहिए कि ये मॉलिक्यूल है कौन सा, एक बार ड्रॉ करें अपन। तो बेटा ये तीन कार्बन की चैन वाला जो मॉलिक्यूल आप देख रहे हो इसे प्रोपेन कहेंगे। इसके टू नंबर पे सी एस थ्री लगा दें तो ये हो जाएगा two methyl propane. Two methyl propane आपके सामने है। अब टू मिथाइल प्रोपेन का कन्फर्मर पूछना चाह रहा है, संरूपण पूछना चाह रहा है। संरूपण कैसे बनते हैं, कन्फर्मर कैसे बनते हैं? जब एकल बंध के सापेक्ष समूह घूमते हैं त्रिविमीय आकाश में, या अपन कहें थ्री डी के अंदर नए नए ओरिएंटेशन बनाते हैं, तो अगर मैं कहूं तो जैसे मैं ये वाला बॉन्ड रोटेट करूं या ये वाला बॉन्ड रोटेट करूं, एक ही सिचुएशन है। कार्बन जो है उसके ऊपर क्या है, एच है, और जो राइट वाला कार्बन, जैसे मैं इस, इसको टारगेट करता हूं तो यहां इस कार्बन के ऊपर वैलेंसी क्या है, H C H three C H three, ठीक है। तो एक कार्बन ऐसा होगा जिसपे सारे एच होंगे, दूसरा कार्बन ऐसा होगा जिसके ऊपर दो मिथाइल होंगे। ऐसा कन्फर्मर अपन को बनाना है, ऐसा होना चाहिए। तो बेटा यहाँ पे ये एक कार्बन है जिसके ऊपर एक सी एच थ्री है, दूसरा ये गोले वाला भी एक राउंड जो लिया है ये भी एक कार्बन है, उसके ऊपर भी सी एच थ्री है, तो दोनों पे सी एच थ्री है। ऐसा तो आपका मॉलिक्यूल ही नहीं था कि दोनों कार्बन पे सी एच थ्री हो, तो ये तो वैसे ही देखते ही छोड़ना था, ये अपना आंसर नहीं। सेकंड में जाओ, कार्बन के ऊपर आपको क्या मिला, C S three C S three दो मिले, बिल्कुल ऐसा है इसके अंदर एक कार्बन पे दो सी एच थ्री है और एक कार्बन पे सारे एच है, एच एच है, बिल्कुल इस पे अपने को काम करना होगा। और कोई ऑप्शन भी देखते हैं क्या है। इसमें गए, कार्बन के ऊपर अपने को क्या मिला, कार्बन मिथाइल, और दूसरे कार्बन पे भी क्या मिला, मिथाइल। तो ऐसा तो अपने मॉलिक्यूल में था ही नहीं, तो इसका मतलब इस पे भी दिमाग नहीं लगाना है। अब यहाँ आइए, एक कार्बन के ऊपर सारे एच, बिल्कुल ऐसा ही है, दूसरे कार्बन के ऊपर अपन कहें तीन मैथिल, तो बताओ तीन मैथिल कहाँ है, अपने पास तो दो मैथिल वाला है। ये लो, अगर आप ऐसे ही सॉल्व करते तो आपको जरूरत ही नहीं थी, आपके पास आंसर सीधा डायरेक्ट ही आ रहा है। उसने क्या कहा, मोस्ट स्टेबल, लेकिन ओवरऑल ये जो ऑप्शन दिए हुए हैं इसमें से अगर आप ये भी चेक करते हैं कि उनमें से प्रॉपर कन्फर्मर दिया हुआ है क्या, तो बिल्कुल प्रॉपर कन्फर्मर जो है वो ये वाला है। ठीक है बच्चों, समझ में आ रही है बात। बाकी उसमें रॉन्ग क्यों है, क्योंकि जो मॉलिक्यूल आप लेना चाह रहे हो उसने जो मॉलिक्यूल दिया है two methyl propane, two methyl propane में इस या इस दोनों बॉन्ड में से किसी को भी रोटेट करते हो तो एक कार्बन के ऊपर सारी वैलेंसी एच आती है, जो यहाँ पे नहीं है। इस वाले में भी अपन कहें तो नहीं है, और इस लास्ट वाले में भी कहें तो एच आ गया, लेकिन एक कार्बन के ऊपर अगर अपन कहें तो तीन मिथाइल, वो भी यहाँ पे नहीं था, तो इसलिए अपने पास आंसर कौन सा रहा, सेकंड। और वो स्टेबल क्यों है, क्योंकि ग्रुप ग्रुप दूर है, उनके बीच का एंगल कितना है, 60 डिग्री, तो स्टेबल उस तरह से भी है। बाकी अपने पास और कोई कंपटीशन होता तो अपन और भी देखते कि वो एक्लिप्स्ड है, स्टैगर्ड है, ग्रसित है, सांत्रित है, पर वो लगाने की जरूरत ही नहीं थी बेटा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए बेटा इसके बाद। हाँ जी, IUPAC name for the compound having formula this. इस सूत्र वाले अणु का आईयूपीएसी नाम क्या है, ये पूछना चाह रहा है। तो बेटा पहले थोड़ा सा इसको डिटेल में लिख लेते हैं। कार्बन ले लो बेटा, कार्बन के ऊपर क्या दिया हुआ है, CH3 दिए हुए हैं, और कितने दिए हुए हैं, 4 दिए हुए हैं। ये लो बेटा, एक कार्बन के ऊपर CH3 methyl group हमने कितने ले लिए, 4 ले लिए, 4 ले लिए। तो अब इसमें लॉन्ग चेन सेलेक्ट करें, लॉन्ग चेन सेलेक्ट करोगे अपन यहां से चल के यहां तक ले ले, ये वाली भी ले सकते थे, यूं घूम भी सकते थे। मैक्सिमम एक टाइम में कितने कार्बन आएंगे, 3, क्योंकि जब अपन लॉन्ग चेन सेलेक्ट करते हैं तो उसका रूल होता है चेन में कहीं टी पॉइंट या क्रॉस पॉइंट नहीं बनेगा, तो अगर इसको इसको लेते हैं तो क्रॉस पॉइंट बनता है, तो इसलिए छोड़ना पड़ेगा बेटा, ये दोनों सबस्टिट्यूएंट रहेंगे। ये आपके पास आईयूपीएसी चेन के ऊपर नंबरिंग हो जाएगी, इधर से आओगे तो भी वही नंबरिंग है, उधर से जाओगे तो भी वही है। ये दोनों मिथाइल मिथाइल है, कहाँ है, टू टू पे। तो देखो अब ऑप्शन की हेल्प लो, टेट्रा मिथाइल नहीं बेटा, टेट्रा मिथाइल तो ऐसे सिंपल देखने से आएगा, प्रॉपर मॉलिक्यूल ड्रॉ करोगे तो टेट्रा मिथाइल नहीं। वन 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 टेट्रा मिथाइल ये भी गलत, टू टू डाई मिथाइल, हाँ बिल्कुल टू टू पे डाई मिथाइल है। प्रोपेन बिल्कुल 3 कार्बन का प्रोपेन है, और टू टू डाई मिथाइल आइसोप्रोपेन गलत हो गया, ये तो वैसे ही गलत था, तो आपके पास ऑप्शन कौन सा रहा, थर्ड। बात समझ में आती है, टू पे टू पे डाई मेथिल प्रोपेन मॉलिक्यूल, क्लियर। चलिए बच्चों नेक्स्ट देखते हैं फिर इसके बाद आईयूपीएसी नेमिंग बतानी है जो मॉलिक्यूल आपको दिया गया है इसके लिए।
हाँ जी, इस मॉलिक्यूल की आईयूपीएसी नेमिंग, आईयूपीएसी नेमिंग के लिए सबसे पहले अगर अपन बात करें चैन सिलेक्शन की, चैन हमें वो लेनी है जहां फंक्शनल ग्रुप हो। चैन में ये नहीं होता कि कार्बन का नंबर मैटर करे, ऐसा यहाँ पे मस्ट है देखना, क्योंकि आपके पास इस बाहर वाली चैन में दो ही कार्बन, लेकिन उसके अंदर triple bond alkyne functional group है, तो इस चक्कर में हम फाइव कार्बन की चैन को छोड़ रहे हैं as a substituent, as a प्रतिस्थापी। जो ये चैन है इसको लॉन्ग चैन मानेंगे। इसमें नंबरिंग रहेगी ये वाली, क्योंकि इस नंबरिंग में आइन को भी नंबर वन मिल गया और प्रतिस्थापी के लिए भी अगर अपन कहें, सबस्टिट्यूएंट के लिए भी कहें तो नंबर क्या मिल गया, वन। तो वन पे क्या है, साइक्लोपेंटाइल एथाइन, ठीक है, क्योंकि दो कार्बन वाले को क्या कहते हैं, एथाइन कहते हैं, साइक्लोपेंटाइल प्रतिस्थापी है, नंबर वन लगाना चाहो तो वन साइक्लोपेंटाइल, बाकी अंडरस्टूड है वो वन पे ही रहेगा। और देख लेते हैं, एथाइनिल साइक्लोपेंटेन, गलत बात, मतलब ये नेमिंग करने वाला ये चाह रहा है कि इसको अपन सबस्टिट्यूएंट बोलते हैं और इसको अपन क्या बोलते हैं, लॉन्ग चेन, गलत होगा ही। Cyclopentyl acetylene, acetylene common name में आता है बेटा, आईयूपीएसी में नहीं आता। एथाइनिल पेंटेन नहीं, एथाइनिल पेंटेन, क्योंकि ये तो वैसे भी साइक्लोपेंटेन है, तो ये पहले भी ऑप्शन दे दिया, तो आपके पास Best ऑप्शन क्या है, फर्स्ट साइक्लोपेंटाइल यहाँ पे क्या है, प्रतिस्थापी सबस्टिट्यूएंट, और मॉलिक्यूल कौन सा है, एथाइन, ठीक है। एसीटलीन हम उसे कहते हैं पर कॉमन नेमिंग में कहा जाता है बेटा। चलिए नेक्स्ट देखिए इसके बाद, हाँ जी, which alkane would have only primary and tertiary carbon, निम्न में से किस एल्केन में प्राथमिक और तृतीयक कार्बन उपस्थित है। देखो होता क्या है, एक ऐसा कार्बन जिसकी सराउंडिंग के ऊपर, जिसकी बॉन्डिंग के ऊपर कोई अदर कार्बन ना अटैच हो या एक कार्बन अटैच हो तो उसे कहते हैं वन डिग्री। जैसे ये भी हो तो अपन इसको वन डिग्री कार्बन कहेंगे क्योंकि उसकी बॉन्डिंग के ऊपर एक अलग कार्बन, एक और कार्बन आ रहा है, सीधा डायरेक्ट। इनडायरेक्ट भले कितने हैं, हमें डायरेक्ट से मतलब है कार्बन के चार बॉन्ड। अब उसमें दो कार्बन आ जाए तो हमारा ये कार्बन टू डिग्री हो जाता है, तीन आ जाए तो थ्री डिग्री हो जाता है, चार आ जाए तो फोर डिग्री हो जाता है, ठीक है। तो अपने को देखना है एक ऐसा मॉलिक्यूल जिसमें अपन कहें तो प्राइमरी वन डिग्री कार्बन हो और दूसरा अपन कहें टर्शरी बोले तो थ्री डिग्री हो, बस ये इस टाइप के, मतलब वन डिग्री और थ्री डिग्री, बाकी रिमेनिंग नहीं होने चाहिए। चेक करते हैं भैया, जैसे मैं पेंटेन को ड्रॉ करूं तो ये पेंटेन है बेटा, पेंटेन के अंदर वन डिग्री भी है और टू डिग्री भी है, क्योंकि अपने को चाहिए वन डिग्री और थ्री डिग्री वाला, तो इसलिए पेंटेन आंसर ठीक नहीं रहेगा। अगला टू मिथाइल ब्यूटेन, ब्यूटेन ये है, टू पे मिथाइल ये है, तो टू मिथाइल ब्यूटेन हुआ। तो यहाँ पे वन डिग्री कार्बन भी था, थ्री डिग्री भी था, लेकिन टू डिग्री भी तो था। तो उसने कंडीशन डाली which alkane would have only primary and tertiary. One degree three degree हम जो चाहते हैं वो तो है, लेकिन ओनली वाली बात फुलफिल नहीं हो रही है, यहाँ पर टू डिग्री भी आ रहा है, तो इसलिए ये भी अपना आंसर नहीं है। टू टू डाई मिथाइल प्रोपेन, ये आ गया आपके पास टू टू डाई मिथाइल प्रोपेन। अब टू टू डाई मिथाइल प्रोपेन की अगर अपन बात करें तो इसमें बेटा ये कार्बन तो हो गया फोर डिग्री और बाकी बच गए वन डिग्री, तो ये भी अपना आंसर नहीं है, तो आंसर कंफर्म हो गया लास्ट वाला है, पर चेक करते हैं क्यों है। टू थ्री डाई मिथाइल ब्यूटेन, ये ब्यूटेन है बेटा, टू थ्री डाई मिथाइल ब्यूटेन ये वाला हो गया, क्योंकि नंबरिंग अपन यहां से यूं करेंगे तो टू थ्री डाई मिथाइल ब्यूटेन हुआ। अब इसमें बेटा यहां से लेके यहां तक जो कार्बन है वो सारे क्या है, एक डिग्री, और जो बाकी दोनों बच गए वो कौन से हैं, थ्री डिग्री। तो यही तो आपको बताना है जो आपसे पूछा गया, सवाल भी यही था, तो कंफर्म हो गया होगा बच्चों, हाँ है ना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं इसके बाद। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में क्या कहना चाह रहा है, एन आर गिवन मॉलिक्यूल में एक रिलेशन पूछना चाह रहा है बेटा। मॉलिक्यूल आपके पास है, दो मॉलिक्यूल दिए हुए हैं, उन दोनों का रिलेशन आपसे पूछना चाह रहा है। तो रिलेशन क्या है ये अपने को देखना है। देखो आपको जो मॉलिक्यूल दिए हुए हैं उनमें कह रहा है पोजीशन आइसोमर है, चैन आइसोमर है, दोनों है या कोई नहीं। देखो आइसोमेरिज्म का एक बेसिक कंसेप्ट है, आइसोमेरिज्म के लिए ये जरूरी होता है जो मॉलिक्यूल आपके सामने है उनका फॉर्मूला सेम हो। फॉर्मूला बोले तो उनके कार्बन, हाइड्रोजन, जो भी उनके अंदर प्रेजेंट फॉर्मूला है वो सेम आना चाहिए दोनों का, जिसको अपन कहते हैं मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। तो क्या सेम है क्या, क्योंकि अपने पास एक ऑप्शन ये वाला भी था, नन ऑफ दीज, और या फिर चैन पोजीशन। तो इसके लिए अपन पहले काम कर लें, इस वाले पे भी काम करें। तो देखो बेटा क्या है, इस मॉलिक्यूल में आप यूं जाके देखो तो आपके पास कार्बन है फाइव और नीचे ही आपके ब्रांच में है तीन कार्बन, फाइव और थ्री एट कार्बन का एल्केन है। अगर आप ऊपर की चेन में यहां देखें तो वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, इसमें हो गए सिक्स और नीचे तो वही थ्री है, तो इसका मतलब टोटल कितने हो गए नाइन, वहां कितने हैं एट। तो भैया फॉर्मूला ही मैच नहीं कर रहा है, तो अपन बाकी की एनर्जी लगाएं उसका कोई मतलब नहीं है। चैन पोजीशन कुछ भी करवाना है, समावयवता का आइसोमेरिज्म का कोई भी टाइप बताने जाओगे तो सबसे पहले ये तो देखोगे ना कि उसका अणुसूत्र जो है, उसका मॉलिक्यूलर फार्मूला जो है वो समान है क्या, तो दोनों का फार्मूला ही अलग है तो आइसोमर क्यों होंगे, तो इसलिए इसका आंसर Best रहेगा नन ऑफ दीज। चलिए बच्चों नेक्स्ट देखिए इसके बाद।
हाँ जी, total stereo isomer of the compound one two dichlorocyclohexane. देखो बच्चों, साइक्लोहेक्सेन होता है ये वन पे टू पे डाइक्लोरोसाइक्लोहेक्सेन, ऐसा मॉलिक्यूल है। इस वन टू डाइक्लोरोसाइक्लोहेक्सेन के लिए कितने त्रिविम समावयवी संभव है? त्रिविम का मतलब स्टीरियो का मतलब जिसमें ज्योमेट्रिकल की बात होती है, जिसमें ऑप्टिकल की बात होती है, ये, अ, आएगा आपका किसके अंदर, अ, त्रिविम समावयवी में, या अपन कहें तो स्टीरियो में। चलो, तो इस मॉलिक्यूल की ज्योमेट्रिकल आइसोमर अगर मैं कहूं तो एक होगा बेटा ऐसा, दोनों क्लोरो आपकी तरफ हो, वेज बना के दिखाया जाए। दूसरा आइसोमर आप ये ले सकते हो, एक ऐसा एक ऐसा, मतलब एक स्क्रीन से ऊपर की तरफ, इस स्क्रीन के नीचे की तरफ, इसको कहते हैं ट्रांस, उसको कहते हैं अपन सिस। तो ये तो दो हुए। अब इन दो में भी कंडीशन क्या है, त्रिविम में ज्यामितीय के अलावा प्रकाशिक भी देखा जाता है। तो ये जो आपका मॉलिक्यूल है वो प्रकाशिक नहीं करेगा, क्योंकि इसके अंदर क्या पाई जाएगी, प्लेन ऑफ सिमेट्री। तो प्लेन ऑफ सिमेट्री अगर उपलब्ध है तो इसका मतलब मॉलिक्यूल के अंदर प्रकाशिक समावयवता दर्शाने का गुण नहीं होगा, पीओएस, अ, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म वो शो नहीं कर पाएगा। वजह क्योंकि ऑप्टिकल शो करने के लिए पीओएस सीएस नहीं होनी चाहिए, plane of symmetry centre of symmetry नहीं होनी चाहिए। जबकि यहां अगर आप देखोगे तो plane of symmetry centre of symmetry दोनों ही नहीं है, नहीं है, तो इसका मतलब ये ऑप्टिकल या अपन कहें प्रकाशिक समावयवता दर्शाएगा। तो इसलिए इसकी दुनिया में कितनी फॉर्म होंगी, दो, एक खुद एक इसका मिरर इमेज और एक ये वाला। टोटल कितने हो गए, तीन, इसकी टू फॉर्म, इसकी वन, तो ये खुद है ही, तो टोटल कितने हुए, थ्री। तो थ्री फोर टू में से अपने लिए Best आंसर क्या रहेगा, थ्री। चलिए बच्चों नेक्स्ट देखते हैं इसके बाद। हाँ, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन क्या कहना चाहता है, the stabilization due to resonance is maximum in, अनुनाद के कारण सर्वाधिक स्थायी कौन से वाला है? तो भैया रेजोनेंस की स्टेबिलिटी किसके पास ज्यादा है? मुझे लगता है जो मेरा पहला मॉलिक्यूल है उसमें तो रेजोनेंस ही नहीं है, रेजोनेंस ही नहीं है तो उससे मिलने वाली स्टेबिलिटी की बात ही क्यों करें। अपन सेकंड में जाएं तो भी कोई रेजोनेंस नहीं है, थर्ड में जाएं तो भी कोई रेजोनेंस नहीं है, फोर्थ में रेजोनेंस, फोर्थ में रेजोनेंस है तो रेजोनेंस से वो स्टेबल भी है। बेंजीन एक एरोमेटिक मॉलिक्यूल होता है, अनुनाद से रेजोनेंस से स्टेबल होता है। पर बात यह है कि सर अपन क्या देख रहे हैं कि पता चले कि उसमें रेजोनेंस। देखो बेटा, पाई बॉन्ड पाई बॉन्ड के अगर अल्टरनेट आता है अल्टरनेट आता है तो रेजोनेंस होता है, और वो अल्टरनेट ऑर्डर जितना ज्यादा बढ़ेगा उतना ही Best उसमें रेजोनेंस होगा। जैसे अभी प्रेजेंट में पाई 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 एक एक छोड़ के आ रहे हैं, इसको अल्टरनेट ऑर्डर कह सकते हैं, Chemistry में कॉन्जुगेशन कह सकते हैं, हिंदी में एकांत, हिंदी में कहें एकांतरण भी कह सकते हैं। तो अब इसमें अगर एकांतरण में या अल्टरनेट में बॉन्ड और जोड़ोगे तो रेजोनेंस बढ़ेगा, स्टेबिलिटी बढ़ेगी। लेकिन अगर मैं यहाँ पे कहूं तो इसमें से तो रेजोनेंस करने वाला ही एक ही था जिसमें पाई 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 कितने अल्टरनेट थे, तीन, रेजोनेंस हो रहा था, स्टेबल भी था। चलिए बच्चों नेक्स्ट देखिए इसके बाद, हाँ जी, which of the following compound show hyper conjugation, कौन सा यौगिक अति संयुग्मन प्रदर्शित करेगा, ये पूछना चाह रहा है। अब अति संयुग्मन के लिए, हाइपर कॉन्जुगेशन के लिए भी कंडीशन अपने को याद हो कि कोई ईन होती है या डबल बॉन्ड होता है, उसके पास अगर अल्फा हाइड्रोजन है तो हाइपर कॉन्जुगेशन होता है। अगर आपके पास कार्बोकैटायन है, उसके पास अगर एच होते हैं अल्फा लोकेशन पे तो हाइपर कॉन्जुगेशन होता है। अगर वहां फ्री रेडिकल है और उसके पास अल्फा एच है तो भी हाइपर कॉन्जुगेशन होता है। तो हाइपर कॉन्जुगेशन होने की कंडीशन ये है। तो जैसे मैं पहले में कहूं तो मेरे पास डबल बॉन्ड है और डबल बॉन्ड के यहाँ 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 ये एच ही तो है जो इसको हाइपर कॉन्जुगेशन करवाएंगे, मतलब ए वाली स्पीसी में हाइपर कॉन्जुगेशन होगा। बी में जाए तो नहीं, देखो कार्बेनायन में हाइपर कॉन्जुगेशन होता ही नहीं, या तो डबल बॉन्ड में होता है या कैटायन में या फिर फ्री रेडिकल में। तो यहां जाओगे ये कैटायन है बेटा, ये इसका अल्फा एच है, कार्बन के ऊपर एच है। बिल्कुल ऐसे ही अपन कहें ये, ये जो दिखाया इसने बेंजीन, बेंजीन में भी तो डबल होता है, डबल के अगले वाला कार्बन पे अल्फा एच है, तो इसका मतलब यहाँ भी होगा हाइपर कॉन्जुगेशन, यहाँ भी होगा। तो ए में भी, सी में भी, डी में भी, देखने को बी में भी लग रहा है, लेकिन अपने को कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, एनायन में हाइपर कॉन्जुगेशन नहीं होता, तो इसलिए ये छोड़ना पड़ेगा आपको। तो ए सी डी लेना है, पहला ऑप्शन गलत है, दूसरा भी गलत है, तीसरा भी गलत है, ए सी डी आपको फोर्थ में दिया है, तो इसलिए अपन लेंगे इसमें फोर्थ। क्लियर है बच्चों? चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Alkene can be io iodinated in presence of, अगर आप एल्कीन को आयोडीनेशन कराना चाहते हो, एल्कीन का आयोडीनीकरण करना चाहते हो, तो आयोडीनीकरण किसकी प्रेजेंस में होता है? देखो भैया, जो एल्कीन है आप उसको आयोडीन से डायरेक्ट रिएक्शन करवा दें, सनलाइट दे दें, तो भाई आई जो है वो यहाँ आके एंट्री तो कर लेता है, एल्किल आयोडाइड तो बना लेता है, लेकिन साथ में एच आई बनता है। एच आई एक ऐसा पावरफुल रिड्यूसिंग एजेंट हो जिसका नारा ये होता है जो हमसे टकराएगा एल्केन बन जाएगा। मतलब आप अगर इसको, अ, कार्बोक्सिलिक एसिड पे भी रिएक्ट कराओ तो भी उसको एल्केन बना दे, एल्डिहाइड कीटोन को भी एल्केन बना दे, अल्कोहल को भी एल्केन बना दे, तो भैया यहाँ पे ये जो प्रोडक्ट है ना, इस प्रोडक्ट को वापस एल्केन बनाता है। तो हमें यहाँ पे इस एच आई को रिएक्शन से हटाना पड़ेगा, क्योंकि रिवर्सिबल रिएक्शन अगर हो जाती है दोनों डायरेक्शन में चलने वाली, तो जिस डायरेक्शन के प्रोडक्ट अपने को बनाने हैं, डोमिनेट बनाने हैं, उस साइड वाले प्रोडक्ट को अपने को साथ-साथ हटाना पड़ेगा। तो एच आई हटाना होगा, तो एच आई को हटाया जाता है एच एन ओ थ्री से, एच जी ओ से, एच आई ओ थ्री से। तो अगर अपन यहाँ पे कहें तो ये, ये सारे के सारे होते हैं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। इनको लेने से जो एच आई का आई नेगेटिव है वो आई टू में कन्वर्ट होने लगता है और वो वहां से हटेगा तो रिएक्शन जो है वो फॉरवर्ड या अग्र दिशा में आ जाएगी। तो भाई एल्केन का आयोडीनेशन तो आयोडीन से होता है, लेकिन साथ-साथ आपको इनमें से भी कुछ लेना होगा। तो एच आई तो अपना ऑप्शन है ही नहीं, एच आई से तो आयोडीनेशन एल्केन का होता ही नहीं। आई टू विद फॉस्फोरस, ये भी नहीं, फॉस्फोरस का यूज नहीं बताया मैंने, तो H N O three H G O का बताया है। I two H I O three बिल्कुल परफेक्ट आंसर यही वाला है बेटा, और पी आई थ्री तो लेना ही नहीं। समझ में आई बात? तो यहाँ पे उस कॉम्बिनेशन की बात हो रही है कि जो यहाँ पे सुटेबल होगा। और ये हम एच एन ओ थ्री या एच आई ओ थ्री जो इसने दिया वो लेते क्यों है, एच आई जो को प्रोडक्ट बनता है उसे हटाने के लिए, उसे आई टू बनाने के लिए लेते हैं। ठीक है बच्चों, चलिए नेक्स्ट देखते हैं इसके बाद। हाँ, तो इस क्वेश्चन में क्या कहना चाहता है, Which equation does not represent an example of Friedel-Crafts reaction? कौन फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया का उदाहरण नहीं है? फ्रीडल क्राफ्ट को छोड़ के वो बताना है। देखो बेटा, फ्रीडल क्राफ्ट होती क्या है, अगर आपके पास बेंजीन हो और आप उसको एल्किल क्लोराइड, एल्कोहल या फिर किसी एल्कीन से रिएक्शन करवा के, और इनमें भी अपन कहें तो प्रोटॉनिक एसिड या फिर लुईस एसिड की प्रेजेंस लेनी पड़ती है, क्योंकि वो इनमें इस बॉन्ड को कट करने के लिए रेस्पॉन्सिबल होते हैं, इस बॉन्ड को खोलने के लिए रेस्पॉन्सिबल होते हैं। कैटायन बनता है आर प्लस और वो जाकर के H plus को निकाल के उसकी जगह सेट होता है, इसको कहते हैं फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन। वहीं पे अगर आप चेंज कर दें, आर सी ओ सी एल ले लें, R C O O C O R ले लें, तो उनमें से ये वाला ग्रुप निकल के, ये वाला ग्रुप निकल के लेविस एसिड यहाँ पे भी लेना पड़ता है, तो बनेगा ग्रुप कौन सा, आर सी ओ पॉजिटिव। और ये जब बेंजीन में एंटर करता है तो इसको कहते हैं फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन। तो देखो इसमें से ऐसी कौन सी रिएक्शन है भाई बेंजीन ले ली, सी टू एच फाइव ले लिया, Cl और A L C L three, मतलब Cl को ये A L C L three ले जाएगा और बना हुआ जो सी टू एच फाइव प्लस है वो रिंग पे आएगा। बिल्कुल ये तो फ्रेडल क्राफ्ट है, ये अपना आंसर नहीं है। उसने पूछा फ्रेडल क्राफ्ट नहीं है तो ये अपने आंसर में नहीं आएगा। अल्कोहल लिया, HCl से रिएक्शन कराई, ZnCl2 से करवाई, तो ये जो कॉम्बिनेशन है ये अल्कोहल के ऊपर रिएक्शन है और अल्कोहल सी टू एच फाइव की रिएक्शन कराते कराते वो सी सिक्स एच फाइव में कैसे बदलेगा, तो ये तो वैसे ही गलत था, गलत नहीं था, ये आपका आंसर था क्योंकि ये फ्रेडल क्राफ्ट नहीं है। चलिए थर्ड पे जाइए, बेंजीन पे, फिर C H C L three लिया। अब इसमें बेटा रिएक्शन तीन बार होगी, रिएक्शन यही वाली है जो मैं यहां बता रहा हूं, आरसीएल ले सकते हो, तो ट्राइक्लोरोमेथेन आपने जो लिया, तीन Cl तीन बार रिएक्शन करेंगे तो तीनों Cl की जगह क्या आ जाएगा, तीन बेंजीन वहां पे एंटर करेंगी, लेकिन होगा ये किसका एग्जांपल, फ्रेडल क्राफ्ट का ही। नेक्स्ट में जाओगे बेंजीन और ये मॉलिक्यूल लिया, इसका Cl ये लुईस अमल लेविस एसिड ले जाएगा और ये वाला ग्रुप जाकर के बेंजीन पे जुड़ता है, तो फ्रेडल क्राफ्ट एसाइलेशन के नाम से जाना जाता है। तो बिल्कुल फ्रेडल क्राफ्ट एसाइलेशन है। तो यहाँ पे अपन कहें तो ये अपने आंसर में नहीं है, ये अपने आंसर में नहीं है, अपना आंसर ये था, क्योंकि बाकी जो तीन रिएक्शन है वो फ्रेडल क्राफ्ट, ये फ्रेडल क्राफ्ट एल्काइलेशन है, एल्काइलेशन है और लास्ट वाली एसाइलेशन। ठीक है बच्चों, चलिए नेक्स्ट देखिए इसके बाद। हाँ जी बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, क्या कहना चाहता है, एक एल्कीन दी हुई है, एच बी आर पेरोक्साइड की रिएक्शन करा के मेजर प्रोडक्ट बताना है। देखो बेटा वैसे तो क्या है, ये पेरोक्साइड अगर ना हो, ये पेरोक्साइड ना हो फिर तो सीधा सा ये है कि H plus है और Br minus है और Br minus को वहां अटैक कराना होता है जो स्टेबल कैटायन हो, मतलब इस बॉन्ड को अपन इस साइड ओपन कर दें तो यहाँ पे प्लस बनेगा टू डिग्री और टू डिग्री को अपन रीअरेंज करा के थ्री डिग्री करेंगे और वहां पे Br जाए। लेकिन नहीं, ऐसा कुछ नहीं करना है। एक्चुअल में यहाँ पे समझना ही ये था कि ये जो पेरोक्साइड दिया हुआ है ये क्या करता है, पेरोक्साइड जो है वो काफी इजी होमोलिसिस करता है, फ्री रेडिकल बनाता है और वो फ्री रेडिकल जो है वो HBr के अंदर भी होमोलिसिस करवा के Br free radical बना देता है। अब इस Br free radical का काम होता है जाके एल्कीन में ऐसे एंटर करना कि उसका इंटरमीडिएट अच्छा बने, उसका मध्यवर्ती अच्छा बने। तो वो इस बॉन्ड को यहां से काटेगा, काटने के बाद उसके पास दो ऑप्शन होंगे। देखो दोनों ऑप्शन क्या क्या है। एक ऑप्शन ये है कि वो खुद यहां बाहर की तरफ ऐड हो और यहां पे फ्री रेडिकल छोड़े। दूसरा ऑप्शन उसके पास ये है कि वो खुद कहां आ जाए, अंदर की साइड और बाहर की साइड ये फ्री रेडिकल वन डिग्री बना दे। तो अगर मैं दोनों में चेक करता हूं, इस लोकेशन को चेक करता हूं तो यहां, यहां, यहां टोटल तीन अल्फा एच है, जबकि यहां देखें तो कितना एच है, एक ही एच है। तो ज्यादा Best कौन सा हुआ, जो तीन वाला है। तो बोले तो इंटरमीडिएट अच्छा कौन सा, ये वाला। तो ये बी आर कहाँ जाना चाहिए, ये बी are in दोनों में से कौन निकलेगा, बी आर फ्री रेडिकल, और उसके जाने की जो परफेक्ट लोकेशन है वो कौन सी है, ये वाली। तो अब ऑप्शन में चेक करो बेटा, ये तो गलत दे रखा है, दूसरे वाले में भी गलत दे रखा है। दूसरे वाला प्रोडक्ट तब बनेगा जब अकेला एच बी आर दिया हो, तीसरे वाले में अगर अपन कहें तो बिल्कुल वैसा जैसा अपन चाह रहे, बाहर वाले कार्बन पे बी आर, लॉजिक मैंने बता दिया क्या है, तो ये आएगा। इसको अपन एंटी मार्कोनिकॉफ प्रोडक्ट भी कहते हैं। मार्कोनिकॉफ रूल फॉलो नहीं हो रहा, उल्टा A M K R product वहां पे बन रहा है, तो ये भी बिल्कुल गलत है। तो परफेक्ट कौन सा था भैया? थर्ड, क्योंकि तो लोकेशन ही वो ले ली जहां पे डबल बॉन्ड ही नहीं था, वहां क्यों अटैक होगा भाई। चलिए नेक्स्ट देखिए, इसके बाद अगला क्वेश्चन क्या कहता है। आगे वाले क्वेश्चन में आपको दिया है भाई, ये एक मॉलिक्यूल दिया जिसको अपन कहते हैं ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। बोले तो इसको लेकर के आपने रिएक्शन करवाई है एक सल्फोनिक एसिड मॉलिक्यूल से, प्रोडक्ट बताना है। तो कहते हैं R M G X, R बदल सकता है, जैसे यहाँ पे आर की जगह उसने इथाइल दिया है, तो R M G X alkyl magnesium halide जो होता है उसे किसी एसिड से रिएक्ट करवा दे तो वो एक बेस का रोल प्ले करते हुए वहां ऐसे एसिड से क्या करता है, एच किडनैप करता है, एच वहां से निकाल लेता है और दोनों मिलके क्या बन जाते हैं, हाइड्रोकार्बन बन जाते हैं। तो बिल्कुल ऐसा ही हुआ। ये जो Mg के साथ वाला पोर्शन था ये वाला, ये पूरा नेगेटिव होता है क्योंकि Mg की ईएन कम होती है, कार्बन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होती है, तो वो नेगेटिव बेस की तरह काम करेगा। और वहां जो आपके सामने एसिड है उस एसिड में से, क्योंकि सल्फोनिक ऑर्गेनिक का Best एसिड होता है, तो बोले तो वहां से H plus चुराएगा, वो दोनों दोनों मिलके क्या बना देंगे, एथेन बनाएंगे। ये आपका परफेक्ट आंसर है, मैथेन गलत आंसर है। और यहाँ पे ब्यूटेन नहीं बनेगा, अपन कोई वुड्स रिएक्शन थोड़ी करा रहे हैं। वुड्स में ऐसा होता है कि आर एक्स आर एक्स लेते हैं अपन और उन दोनों का आर जो है वो मिल जाता है और डबल कार्बन का प्रोडक्ट बने, ये भी गलत है, ये भी गलत है। तो फर्स्ट आंसर आएगा बेटा इसमें। चलिए नेक्स्ट देखिए इसके बाद, हाँ जी, एथेन में भी ऑब्टेन बाई, एथेन का अगर अपन कहें तो कैसे एथेन को बनाया जा सकता है ये पूछ रहा है। तो देखो सबसे पहले कहता है hydrolysis of C two H five M G B R. अगर आपके पास C two H five M G B R है, हाइड्रोलिसिस मतलब आप उसे वाटर के साथ रिएक्ट करा रहे हैं, तो अभी मैंने बताया था, अभी जस्ट पीछे वाली रिएक्शन में भी यही था, ये जो इथाइल है वो सामने वाले से क्या किडनैप करता है, एच, तो वो क्या बन जाएगा, एथेन। तो एथेन बना सकते हो क्या पहले मेथड से? बिल्कुल बन सकता है। Reduction of C two H five I by C two H five I, ethyl iodide कहते हैं इसे। इस एथिल आयोडाइड का अगर अपन रिडक्शन करें, रिडक्शन के लिए हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन है, निकल एच टू में रिडक्शन कर सकते हो, जिंक लेकर के एसिडिक मीडियम लेकर के रिडक्शन कर सकते हो, मेटल की प्रेजेंस में रिडक्शन करिए, तो ओवरऑल क्या होगा, ये आई चला जाएगा और इसकी जगह क्या आ जाएगा, H। तो C two H five H, C two H six में कन्वर्ट होगा, सी टू एच सिक्स कहें तो एल्केन होगा, तो ऐसा भी हो सकता है। Wurtz reaction of C S three B R, C S three B R की वुर्ट्ज कराना, तो C S three B R, C S three B R जो है ये जब सोडियम की प्रेजेंस में रिएक्शन करते हैं तो सोडियम जो है वो तो क्या करता है, इन एन ए जो एन ए है वो बी आर या हेलाइड जो भी है उसे ले जाएगा और बोले तो C S three C S three आपस में अटैच होके क्या बनाएंगे, एथेन बनाएंगे, बिल्कुल ऐसा भी है। तो इसका मतलब आंसर क्या आएगा, ऑल ऑफ these. ठीक है बच्चों, चलिए नेक्स्ट देखिए इसके बाद। हाँ जी, ये कहना चाह रहा है कि ये किससे रिएक्ट करेगा, ये जो मॉलिक्यूल गिवन है ये मॉलिक्यूल किससे रिएक्ट कर सकता है, तो इसमें अपन कहें तो ये, ये जो एल्काइन आपको दी हुई है, इस एल्काइन की खास बात है कि ट्रिपल बॉन्ड क्या है एल्काइन के अंदर, एंड के ऊपर है। और अगर यही ट्रिपल बॉन्ड यहाँ बीच में होता और ऐसा केस होता तो दोनों को अपन डिफरेंशिएट करने के लिए, विभेदन करने के लिए इन दोनों रिएजेंट का यूज करते हैं, क्योंकि ये क्या करते हैं, ये जो एल्काइन है इससे रिएक्ट होते हैं, इससे रिएक्ट नहीं होते। रिएक्शन का तरीका क्या होता है, ये जो टर्मिनल एल्काइन है उस टर्मिनल एल्काइन का ये H plus हट जाता है और उसकी जगह आकर के Ag, Ag plus की तरह सेट हो जाएगा। बोले तो यहाँ पे इस तरह का प्रोडक्ट बनेगा। ये अपन कहें तो कैसा होता है, व्हाइट कलर का प्रेसिपिटेट होता है, श्वेत अवक्षेप बनाता है, तो बिल्कुल इससे भी क्रिया करता है। और अगर वहीं पे C U two C L two डाल दें तो Ag की जगह क्या आएगा, कॉपर, और अवक्षेप जो आएगा वो लाल कलर का रेड पीपीटी आएगा। तो इसमें व्हाइट और इसमें रेड, तो बोले तो ये दोनों ही रिएजेंट वो हैं जो एक एल्काइन पे तब रिएक्ट करते हैं जब एल्काइन का ट्रिपल बॉन्ड टर्मिनल हो और उसके पास H हो। ठीक है, तो बोले तो ये दोनों से रिएक्ट करेगा, दोनों से करेगा तो अपन क्या कहेंगे, थर्ड ऑप्शन इसके लिए परफेक्ट है। क्लियर हुआ बच्चों? पेपर आपका सॉल्यूशन आपने देख लिया है, आपका भविष्य उज्जवल रहे और बिल्कुल आप CLC के साथ आकर के अपना जो आगे का भविष्य है उसमें एक अपना अच्छा करियर बनाना चाहते हैं तो आपको CLC से जुड़ना चाहिए। तो ये तो एक छोटा सा एक पेपर था, ये तो यहाँ का रूटीन वर्क है। रेगुलर अगर आप यहाँ आते हैं तो ऐसा पेपर आपको रेगुलर वे में डेली डेली देने को मिलेगा और आप अपने आप को बहुत निखार के इंडिया के जो Best से Best कंपटीशन है, बोले तो मेडिकल एंट्रेंस या अपन कहें इंजीनियरिंग एंट्रेंस एग्जाम जो है वो आप क्रैक कर सकते हैं बच्चों। ठीक है, मिलते हैं बच्चों, thank you.
Hello friends, myself Nadeem, team chemistry. आज हम लोग डिस्कस करेंगे DTSE HARYANA क्लास 11th का फिजिकल Chemistry में डिस्कस करूंगा आपके सामने। ठीक है, तो जैसा दिख रहा है question number 85, for homogeneous gas reaction equilibrium constant Kc has the dimension of. तो पहले इसका केसी लिख लो आप, इसका आप केसी पहले लिख लो।
Kc equal to इसका जब आप लिखोगे तो H two O power six into N O power four divided by N H three power four into O two power कितना आएगा फाइव। अब आपको देखो डायमेंशन बताना है कंसंट्रेशन के टर्म में, तो ये तो कंसंट्रेशन ही तो होता है ना, ये जो साइन होता है ये क्या होता है, concentration, mole by volume in litre. तो देखो कंसंट्रेशन पावर सिक्स, फोर, फोर, फाइव, तो ये फोर से कंसंट्रेशन पावर फोर, कंसंट्रेशन पावर फोर खत्म हो गया, कंसंट्रेशन पावर सिक्स, कंसंट्रेशन पावर फाइव, ये ऊपर जाएगा तो बचेगा क्या, कंसंट्रेशन, कंसंट्रेशन पावर वन, यही बचेगा। कंसंट्रेशन पावर सिक्स, कंसंट्रेशन पावर फाइव, तो कंसंट्रेशन पावर माइनस फाइव हो जाएगा यूनिट में, तो क्या बचेगा सिर्फ कंसंट्रेशन पावर वन प्लस में, तो आंसर कौन सा चला जाएगा अपना, सेकंड आंसर चला जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 86। देखिए इक्वेशन तो दिया ही हुआ है, two A plus B gives two C plus D. अब आप देखो इनके मोल्स दिए हुए हैं, वन पॉइंट वन मोल, इसका है टू पॉइंट टू मोल, मिक्स कर दिया। वॉल्यूम ऑफ वेसल दिया है वन लीटर। अब बोल रहा है इक्विलिब्रियम सेटअप हो गया, इक्विलिब्रियम पे मोल ऑफ सी कितना मिला है पॉइंट टू। तो चलो देखते हैं इनिशियली ये कितना रहा होगा, जीरो जीरो। अब देखो <clears throat> जब इक्विलिब्रियम पे पहुंचा होगा तो ये वन पॉइंट वन में से कितना निकला होगा टू एक्स, टू पॉइंट टू में से एक्स निकला, तो ये बना होगा कितना टू एक्स और ये एक्स। अगर हमें एक्स की वैल्यू पता लग जाए तो केसी अपना तो निकाल ही लेंगे हम लोग ना। अच्छा ये बचा बता रहा है कि ये बचा होगा एट इक्विलिब्रियम, ये बचा है, ये बना है, ये बना है, और उसने बोला है सी के कितने मोल मिले हैं पॉइंट टू, तो हम लिख सकते हैं two x equal to point two, so x equal to कितना आ गया point, yes, S equal to कितना आ गया पॉइंट वन, तो ये आ गया देखो पॉइंट वन, ये तो हो गया पॉइंट टू, इसमें से पॉइंट वन माइनस कर दो तो वन पॉइंट वन, इसमें से पॉइंट टू माइनस कर दो वन पॉइंट वन पॉइंट टू, तो कितना हो जाएगा भैया ये पॉइंट नाइन आ जाएगा, इधर आ गया पॉइंट नाइन।
अच्छा, चूँकि केसी में कंसंट्रेशन रखते हैं तो क-, अभी तो मोल आया तो मोल बाय वॉल्यूम कंसंट्रेशन होता है, बट वॉल्यूम कितना दिया है 1 लीटर, तो रखने से कोई फायदा भी नहीं है, तो सीधे अपन केसी निकाल लेते हैं इसका। देखो point one power one, point one power one into point two power कितना हो जाएगा two, point two power two divided by point two power two divided by <clears throat> कहा गया, हाँ, point nine power two into one point, ये आया 1.1। यस, अब इसको सॉल्व करना पड़ेगा इसको तो, तो देखो ये हो जाएगा point zero four, point zero zero four ऊपर वाली वैल्यू, और ये हो जाएगा पॉइंट एट वन, और ये हो गया इंटू वन पॉइंट वन। अब आप इसको सॉल्व करिए, कैलकुलेट करिएगा, अपने आप आंसर आपका इसमें से कोई ना कोई मैच कर जाएगा। वैसे आंसर थर्ड आना चाहिए, बट <coughs> एक बार आप सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। 86 था ना, ये 86 हो गया, 87। अब आप देखो for solution of ammonium chloride, ये क्या है, एक सॉल्ट है, ठीक है, टेकन विद इतना इतना concentration, there degree of hydrolysis. तो फॉर NH4Cl, ठीक है, NH4Cl जब ब्रेक होगा तो क्या देगा, NH4 positive Cl negative. तो वीक पार्ट अंडरगोज हाइड्रोलिसिस, तो NH4 positive जब इसका वाटर के साथ रिएक्शन कराओगे हाइड्रोलिसिस, तो ये दे देगा NH4OH plus H positive, ठीक है। तो <clears throat> अब देखो इसमें से C माइनस सी एच हो गया, ये आ जाएगा सी एच, ये आ जाएगा सी एच, तो के एच इक्वल टू कितना आ जाएगा, अप्रोक्सीमेट करके कर लेता हूं, सी एच स्क्वायर आ जाएगा, के एच इक्वल टू आ जाएगा सी एच स्क्वायर नेग्लेक्ट करने के बाद। सो एच इक्वल टू कितना आ जाएगा, root of K H by C. अब आप बना सकते हैं इसको, देखो कंसंट्रेशन अगर घटा तो डिग्री ऑफ हाइड्रोलिसिस क्या होगा, बढ़ेगा। तो अब आप देख लो <clears throat> ये H, ये वाला H1 है, H2 है, H3 है, H4 है। तो सबसे ज्यादा किसका होगा, जिसका कंसंट्रेशन कम होगा, सबसे ज्यादा H4 का होगा। सो आंसर कौन सा चला जाएगा, थर्ड। Next question.
गिवन दिया है आपको एक इक्वेशन और इस पूरे इक्वेशन का डेल्टा एच दिया हुआ, तो पूछ रहा है the standard enthalpy of formation. तो आपको याद होगा definition enthalpy of formation, formation of 1 mole of substance from its element, 1 mole के लिए डिफाइन है। जो ये एंथैल्पी है वो कितने मोल के फॉर्मेशन के लिए है, 4 मोल के। <coughs> सो फॉर 1 मोल, 1 मोल ऑफ SO3 कितना हो जाएगा, माइनस तो है ही 50 90 डिवाइडेड बाई 4, तो 3 के आसपास 3 इतना किलो जूल, किलो जूल में ही है, किलो जूल में ही आंसर, ई आंसर आ जाएगा आपका, ठीक है। ओके, डेफिनेशन कितने मोल के लिए डिफाइन है, 1 मोल के लिए एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन, जबकि ये दिया है एंथैल्पी कितने मोल का, 4 मोल के फॉर्मेशन का दिया है, तो 1 मोल का कितना होगा निकाल लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 89, इससे पहले कौन सा था, 88। 89 में देखो ये दिया हुआ है और आपसे क्या पूछ रहा है, enthalpy of formation of carbon monoxide. तो carbon monoxide CO, formation of 1 mole of substance from its element, element कौन सा होगा, कार्बन होगा, बैलेंस कर लो, हाफ ओ टू होगा। इसका हमें एंथैल्पी निकालना है, ये हमारा टारगेट इक्वेशन हो गया ना, ये हमारा टारगेट इक्वेशन हो गया। अब इसी के अकॉर्डिंग सेट कर लो। देखो तुम्हें टारगेट इक्वेशन में कार्बन लेफ्ट साइड चाहिए, इसमें कार्बन लेफ्ट साइड है तो साइन सेम रहेगा, मतलब minus of x, 1 mole 1 mole. अब इधर कार्बन मोनोऑक्साइड चाहिए आपको, मेन साइन हमारा क्या होता है, पॉजिटिव। कार्बन मोनोऑक्साइड आपको राइट साइड चाहिए, इसमें देखो कार्बन मोनोऑक्साइड लेफ्ट साइड है तो इसका पहले तो उल्टा करना पड़ेगा, तो साइन हो गया वाई। अब आपको 1 मोल चाहिए जबकि यहाँ पे 2 मोल है, तो इसको डिवाइड बाई 2 भी करना पड़ेगा। तो इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, <coughs> y minus two x divided by two, y minus two x divided by two. तो ये आंसर कौन सा चला जाएगा अपना, second answer. Next question, question number 90, question number 90। इसमें देखो SO2 को H, अच्छा रिएक्शन लिखा हुआ है तो, तो दिक्कत ही नहीं है। 2H2S plus SO2, balance check कर लेना, 3S plus 2H2O, balance है, बैलेंस है भाई, बैलेंस है, ठीक है। अब देखो इसका ग्राम दिया है, SO2 का ग्राम दिया है 1.6 ग्राम और इसका मॉलिक्यूल दिया है 1.5 point five into ten to the power twenty two. इसका मोल बना लेता हूं पहले तो ना, मोल्स कितने हो जाएंगे, 1.5 ten to the power 22 divided by approximate ले लेता हूं, ठीक है, टेन टू द पावर 23, और इसका मोल कितना हो जाएगा 1.6 डिवाइडेड बाई 64।
तो देखो एक अगर मैं इसको हटा दूं, एक यहां से हटा दूं, ठीक है, ये अगर मैं 15 करूंगा तो ये हो जाएगा 21, और मैं इसको 60 कर दूंगा तो ये हो जाएगा 22, ये हो जाएगा one by four, one by four into ऊपर ले जाओ ten to the power minus one, इसका <coughs> वन बाई कितना आ रहा है 40, वन बाई कितना आ रहा है 40, ये भी वन बाई फोर्टी ही हुआ ना, फिर ये भी कितना हुआ वन बाई फोर्टी, ठीक है। तो देखो बच्चे ये भी वन बाई फोर्टी आ गया और ये भी कितना आ गया वन बाई फोर्टी मोल्स, पूछा गया वैसे। Then which is true the reaction container, ठीक है, ये मोल निकाल ली हमने, ये मोल आ गया भाई, ये मोल आ गया। अब आप देखो तो इनिशियली तो ये जीरो जीरो रहा होगा, यस, इसमें से कितना निकलेगा टू एक्स, इसमें से निकलेगा कितना एक्स, तो ये बनेगा कितना थ्री एक्स, ये बनेगा टू एक्स। अब कैसे कैसे रिएक्शन है, रिएक्शन करते लेफ्ट पूछा है, लेफ्ट पूछा है, लेफ्ट पूछा है, मतलब हमें सिर्फ इस पर ही फोकस रखना है, ठीक है। लेफ्ट लेफ्ट, अच्छा एस भी दिया हुआ, चलो कोई बात नहीं, देखते हैं। तो अब इसके लिए हम लोग क्या निकालते हैं, लिमिटिंग रिएजेंट। तो लिमिटिंग रिएजेंट के लिए क्या करना पड़ेगा, दिस डिवाइडेड बाय दिस। अब ये कम आएगा, मतलब H two S O, H two S तो पक्का बचेगा कितना, जीरो। एच टू एस क्या बचेगा, जीरो। और S O two H, H two S तो जीरो बचेगा, क्योंकि इसका दो मोल लग रहा है, इसका वन मोल लग रहा है, तो ये तो जीरो होगा, ये कुछ बचेगा पक्का है, ये कुछ बचेगा। लेफ्ट यहां पे लिखा हुआ है, लेफ्ट का मतलब लेफ्ट, अरे ये तो बना है ना, बचा थोड़ा ना है, क्या है, बना है। तो आंसर कौन सा चला जाएगा, लेफ्ट में, लेफ्ट में या तो ये होगा या तो ये होगा, तो आंसर ये तो लिमिटिंग है तो खत्म हो जाएगा। <coughs> तो कौन सा हो जाएगा आंसर, पूरा लगाने की जरूरत ही नहीं। <coughs> ओके, ये था हमारा 90। अब आ गया अपना 91 पे, question number 91, which of the following represents disproportionation reaction. तो डिस्प्रोपोर्शनेशन में क्या होता है, सेम एलिमेंट का ऑक्सीडेशन और रिडक्शन। तो देखो जीरो है यहाँ पे, यहाँ पे प्लस वन में जाएगा, यहाँ माइनस वन में, ऑक्सीडेशन रिडक्शन, चलो भाई ये हो गया। यहाँ पे प्लस वन में है, zero plus two, reduction oxidation, ये भी हो गया। इस पर निकाल लो, plus one, zero plus two, oxidation reduction, ये ऑल ऑफ these हो गया आंसर। कौन सा हो गया, ऑल ऑफ these, जिसका सेम का ऑक्सीडेशन भी हो और सेम का क्या हो रिडक्शन, तो उसको क्या बोलते हैं, डिस्प्रोपोर्शनेट। <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन, अब इसमें देखो तो आप जानते हो एक formula P plus A N square by V square V minus N B equal to N R T. अब उसने बोला है attraction between gas molecule, zero value of force of attraction. A की वैल्यू क्या है? जीरो, तो ये वैल्यू तो खत्म हो गई है, तो बचा क्या? P V minus N B equal to N R T. Multiply कर दो, P V minus N B P equal to N R T, इसको उधर ले जाओ। So P V equal to क्या हो जाएगा? N R T plus N B P. अब ऐसा कोई ऑप्शन, ऐसा option P V equal to N R T ये आ जाएगा अपना, ऐसा ऑप्शन है, ठीक है। Van der Waals equation. Okay, next question. Product, एक ग्राफ दिया हुआ है, इसके बीच में आपको क्या बनाना है? रिलेशन बनाना है। तो पीवी वर्सेस पी, देखो पीवी इक्वल टू क्या होता है? एन आर टी, ठीक है। तो पीवी अगर बढ़ा, पीवी अगर बढ़ा तो टी भी क्या होगा? बढ़ेगा। पीवी बढ़ रहा है ना, तो पीवी बढ़ेगा तो क्या होगा? टी भी बढ़ेगा। तो अब देख लो, so T two greater than T one, T two greater than, yes, ideal gas equation. <coughs> Next question number 94, yes, question number 94, wavelength of photon radiation containing energy E is 400, then wavelength, तो कोई बात नहीं है, तो देखो तो E इक्वल टू आपने पढ़ा होगा H C upon lambda, तो मान लो ये E है, E1 lambda 1, उसी तरह से E2 equal to H C upon lambda 2, H, अब इसको डिवाइड कर दो तो क्या आ जाएगा? E1 upon E2 equal to lambda 2 by lambda 1। E1, E1 कितना दिया है? E दिया है, और E2 कितना दिया है? 0.5 E, 0.5 E। Lambda 1 कितना दिया है? लैम्डा 2 तो चलो पूछ रहा है, लैम्डा 1 है 4000 एंगस्ट्रॉम, 4000 एंगस्ट्रॉम, आंसर भी एंगस्ट्रॉम में ही है, E से E गायब हो गया, ठीक है। तो लैम्डा 2 क्या हो जाएगा? सो लैम्डा 2 इक्वल टू <coughs> ये इधर, ये इधर, ये इधर, 4000 डिवाइडेड बाई 0.5, यस, तो कर लो, 8 के आसपास आना चाहिए, ठीक है, <coughs> ये आना चाहिए, ठीक है। Next question, In which of the following, in which of the following electron distribution in ground only Hund's rule, oh, only, only Hund's rule, क्या है यार, only Hund's rule. Hund's rule क्या कहता है, अगर किसी सबशेल में एक से ज्यादा ऑर्बिटल है तो इलेक्ट्रॉन पहले एक एक भरे जाते हैं with parallel spin, then pair up with opposite spin. तो अब ऐसा सिर्फ हुंड रूल बताना है। तो देखो हुंड रूल, हुंड ने सिर्फ इतना ही बताया था, बाकी आप ये नहीं पूछा है कौन सा करेक्ट कॉन्फ़िगरेशन है कौन सा इनकरेक्ट है। उसने बोला है कि हुंड्स रूल के कौन वायलेट कर रहा है। यस, तो देखो ये वाला गड़बड़ है कि नहीं है। उसने बोला था कि पहले एक से ज्यादा है तो पहले एक एक भरो, तो इसने तो पहले पूरा भरा नहीं, पहले ही पेयर अप कर दिया है ना। इसमें कम से कम एक एक भरा तो हुआ है एक से ज्यादा वाले में, पहले एक एक भरते हैं parallel spin with then, then क्या करते हैं pair up with opposite spin. अब इसमें देखो पहले एक एक नहीं फिल किया है, पहले ही पेयर अप कर दिया, तो ये हुंड्स रूल को वायलेट कर रहा है। बाकी भी इसमें बहुत सारे वैसे कॉन्फ़िगरेशनली गलत हैं, बट वो हुंड्स रूल को फॉलो कर रहे हैं। वो ऑफबाउ रूल को हो सकता है फॉलो नहीं कर रहे हो, हो सकता है वो पाउली एक्सक्लूजन को फॉलो नहीं कर रहे हो, बट आपसे सिर्फ क्या पूछा है, हुंड्स रूल कौन सा फॉलो नहीं कर रहा है। तो हुंड्स रूल के अकॉर्डिंग तो यही फॉलो कर रहा है। Next, the element which mass number 81, mass number इसका क्या है 81 है, और it contain इतना percent more neutron as compare to proton. The find the symbol. Symbol क्या होता है, देखो जैसे मान लो कोई एलिमेंट है Z, तो इधर क्या होता है atomic number that is equal to the number of protons, ऊपर होता है एटॉमिक वेट, एटॉमिक वेट वो क्या होता है प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन। अब हमें यही निकालना है, ठीक है। तो मास नंबर तो 81 है, मतलब एटॉमिक वेट तो हमें पहले ही से पता है कितना है 81। अब सब में 81 दिया है तो इसका मतलब हमें प्रोटॉन तो निकालना ही पड़ेगा। तो मान लेते हैं प्रोटॉन कितना है, प्रोटॉन कितना है x, तो न्यूट्रॉन कितना हो गया x का 31.7% ज्यादा है, x से 31.7% क्या है ज्यादा, <coughs> ये क्या है न्यूट्रॉन है। यस, तो न्यूट्रॉन की वैल्यू x के टर्म में आ जाएगी कि नहीं आ जाएगी, n equal to कितना हो जाएगा 100x, 131.7x divided by 100, 100x plus 31.7। Neutron हमारे पास इतना है, यस, न्यूट्रॉन हमारे पास इतना है और <clears throat> proton हमारे पास कितना है x है। यस, तो इसमें अब इसको सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है। तो देखो neutron plus proton equal to कितना होता है 81। न्यूट्रॉन हमारे पास कितना है एक्स, न्यूट्रॉन सॉरी न्यूट्रॉन कितना है, न्यूट्रॉन कितना है 131.7 एक्स डिवाइडेड बाई 100। अब प्लस प्रोटॉन कितना है एक्स है, इक्वल टू अपन 81 लिख सकते हैं। यहां से एक्स की वैल्यू आ जाएगी, यहां से एक्स की क्या आएगी वैल्यू, ठीक है। ये सॉल्व करो, वैसे सॉल्व करोगे ना आप अप्रोक्सीमेटली 35 आना चाहिए। यस, तो प्रोटॉन हमने क्या माना था एक्स, ये 81, इधर कितना आ जाएगा 35। तो आप देख लो इसमें से कौन सा आंसर बन रहा है, एक बार सॉल्व कर लीजिएगा इसको, ठीक है। Next 97, two bulb A and B contain oxygen है ए में और बी में है O3, दोनों का 16 ग्राम है, दोनों का 16 ग्राम है, तो दोनों के मोल कितने हो जाएंगे 16 बाई 32, 16 बाई 48, कितना हो गया 1 बाई 2, 1 बाई 3, ये मोल हो गया। अब क्या कह रहा है, both contain same number of molecule, तो इसमें मॉलिक्यूल की अगर मैं बात करूं मॉलिक्यूल्स, तो इसमें 1 बाई 2 एन ए आएगा, इसमें 1 बाई 3 एन ए आएगा। पहला तो गलत हो गया ना। Both bulb contain same number of atoms, atoms नहीं, both bulb contain same number of molecule, ये तो गलत हो गया। दूसरा, both contain same number of atoms, तो एटम्स पहले वाले में 1 बाई 2 एन ए, एटॉमिसिटी कितनी है 2, दूसरे वाले में 1 बाई 3 एन ए, एटॉमिसिटी कितनी है 3। ये कट जाएगा, ये कट जाएगा, दोनों में, दोनों में नंबर ऑफ एटम्स क्या आ रहे हैं सेम आ रहे हैं। बस सेकंड आंसर तो बन रहा है अपना, सेकंड आंसर बन गया, बाकी तो वैसे ही आप वेरीफाई कर सकते हो। <coughs> सेकंड आंसर बन गया। 98 पे आ जाओ, question number 98, which of the following contain maximum number of atoms? Atoms, तो पहले वाले मोल बनाना पड़ेगा ना। मोल देखो 11.2 डिवाइड बाय 22.4 इंटू Na, और एटॉमिसिटी कितनी है 3। इस वाले में 5 ग्राम, 0.5 ग्राम मॉलिक्यूल दिया, ग्राम मॉलिक्यूल क्या होता है मोल, तो 0.5 मोल इंटू Na into 457, ठीक है। सुक्रोज 3.42 डिवाइड बाय, इसका मोलर मास 342 ही आता है, इंटू Na into sucrose क्या होता है C twelve H twenty two O eleven sucrose, तो कितना हो गया ये बा, <coughs> ये 22 हो गया, ये 11 हो गया, ठीक है, 5 है ना, और 4, 45, 45 एटम ही पूछा ना, हाँ, 1.2 मोल ऑफ ऑक्सीजन, 1.2 इंटू Na into 2, ये होगी बात। अब आपको देखना पड़ेगा कि इसमें किसके ज्यादा आ रहा है ना। देखो इससे इसको काटोगे तो ये हो जाएगा 0.45 Na आ गया इसका आंसर, इसका आ गया 2.4 Na आ गया, इसका 3.5 Na आ गया, इसका 1/2 1.5 Na आ गया। तो आंसर कौन सा चला जाएगा अपना, सेकंड आंसर चला जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो इसमें तो ऑक्सीडेशन नंबर पूछा हुआ है, निकाला है, decreasing order, decreasing order of oxidation state. तो इसमें मैं डायरेक्ट ही कर देता हूं। देखो एच टू एस ओ फाइव पर कितना आता है, प्लस सिक्स, इस पर आएगा प्लस फोर, इस पर आएगा प्लस टू, इस पर क्या आएगा माइनस टू। तो डिक्रीजिंग ऑर्डर कर रहा है कि नहीं कर रहा है, है ना। ये प्लस सिक्स है, ये भी क्या आता है प्लस सिक्स, ये तो गड़बड़ हो गया, ये सब गड़बड़ है ना। तो आंसर कौन सा चला जाएगा, ये यही आंसर आ जाएगा, decreasing order of oxidation number. Next last question है अभी ये तो। तो अब आपको पता है केपी और केसी, तो KP equal to KC R T power delta N G, और कह रहा है KP greater, KP greater than KC कब होगा, जब डेल्टा एन जी की वैल्यू ग्रेटर देन क्या होगी, जीरो। आप चाहे तो रख के देख सकते हैं ना। अब डेल्टा एन जी की value greater than zero, delta N G का मतलब समझते हो, number of moles of gaseous product minus number of moles of gaseous reactant. अब वो ग्रेटर देन जीरो आना चाहिए। इसमें देखो वन माइनस थ्री तो माइनस में आ गया, टू माइनस फोर ये भी माइनस में आ गया, टू माइनस वन ये आंसर हो गया। इसी का डेल्टा एन जी क्या आ रहा है, पॉजिटिव आ रहा है, तभी केपी ग्रेटर देन केसी होगा। यस, तो हंड्रेड का आंसर कौन सा भैया चला जाएगा, सेकेंड कौन सा गया था, अरे सॉरी कौन सा गया था, थर्ड आंसर गया था। <coughs> कौन सा आंसर है, थर्ड आंसर। यस, तो ये था हमारा DTSE का फिजिकल Chemistry का पार्ट मैंने डिस्कस किया है, और आपने देखा होगा कि बिल्कुल एनसीईआरटी एकदम फॉलो करते हुए बेसिक लेवल पे बनाया गया है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि इसमें आपने काफी अच्छा स्कोर किया होगा। यस, मिलते हैं फिर next time. Thank you very much.